eye problems देश भर में बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
मोतियाबिंद करके, कैटरैक्ट करके एक प्रॉब्लम है जो ऑलमोस्ट सबको होनी है। अगर आपने ठीक नहीं करा तो पूरी लाइफ के लिए vision जो है वो खराब हो जाएगी।
बच्चे के बॉडी में भी कैटरैक्ट हो सकता
हो सकता है। In fact the youngest patient that I operated for cataract was two months old.
तो स्क्रीन टाइम को लेकर कुछ रूल्स होने चाहिए बच्चों के लिए, और जो यंग अडल्ट्स हैं उनके लिए भी कुछ स्क्रीन टाइम गाइडलाइंस दे दीजिए।
देखो, कॉन्टैक्ट लेंस जो है ना बहुत खराब चीज़ है, नो साइंटिफिक एविडेंस.
ये एक आई डॉक्टर कह रहे हैं।
यस, कॉन्टैक्ट लेंस से आंखों में अल्सर बन जाते हैं। That is why I tell all my patients कि कॉन्टैक्ट लेंस को अवॉइड करो।
ब्लू लाइट फिल्टर्स का एक बहुत बड़ा ट्रेंड है दुनिया भर में आजकल।
ब्लू लाइट फिल्टर ग्लासेस ये बेकार चीज़ है, it's not good.
It's not good.
Blue light filter glasses scientifically have no role, rather we say it works in a negative way.
As a doctor सबसे क्रेजी लफड़ा आपने क्या देखा है?
Eye flu का एपिडेमिक आया था, सबकी आंखें लाल हो रही थी, आंखों में इन्फेक्शन हो रही थी।
ओके।
तो एक WhatsApp पे वीडियो चल रहा था कि आई फ्लू हो रहा है तो अपनी आंख में चूना डाल लो।
हैं?
और मैं बता रहा हूँ इतने पेशेंट्स मैंने देखे ना, वो चूना डाल डाल के अपनी आंखों को जला के आ रहे थे। Artificial intelligence is working in such a way कि हम आपकी रेटिना की फोटो खींच के वी कैन ऑलमोस्ट प्रिडिक्ट कि ये ये प्रॉब्लम्स का रिस्क आपको आगे जाके हो जाएगा। सम पीपल से कि हनी डाल लो, रोज वाटर डाल लो, घी डाल लो, शहद डाल लो, इससे चश्मे का नंबर हट जाएगा। ऐसा स्टडीज में मिला है कि some products could also have steroids in them.
मुझे मेडिकल कॉन्वर्सेशंस इतने कूल क्यों लगते हैं? क्योंकि आप लोगों से पता चलता है कि कुछ भी पॉसिबल है <laughs> आज की दुनिया में, साइंटिफिकली स्पीकिंग। दोस्तों, ऑफ्थैल्मोलॉजी एक बहुत कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है। ऑफ्थैल्मोलॉजी यानी आंखों का साइंस। और आज हमारे देश के एक टॉप आई डॉक्टर जो एक लेसिक सर्जन भी है, जो चश्मों के प्रॉब्लम को आपके बॉडी से निकाल देते हैं, ऐसे एक इंसान आ चुके हैं हमें आंखों के बारे में ज़्यादा सिखाने के लिए। क्योंकि चाहे आप बच्चे हो या आप बूढ़े हो, आपकी आंखों में प्रॉब्लम ऑलरेडी है। ये है 2024 में जीने का नतीजा। तो आज बायोलॉजी के बारे में ज़्यादा जानिए, आंखों के बारे में एडुकेशन प्राप्त कीजिए डॉक्टर राहिल चौधरी के साथ। बढ़िया मेडिकल कॉन्वर्सेशन है trs पर। Enjoy and keep learning. आज के मेडिकल बायोलॉजी और बॉडी स्पेशल में फिर से आपका स्वागत है, और आपका स्वागत है डॉक्टर साहब,
Thank you so much for inviting me.
Doctor Rahil Chaudhary का स्वागत है। आप टेक्निकली स्पीकिंग एक सुपर स्पेशलाइज्ड आई डॉक्टर हो।
हाँ, सुबह से रात तक लोगों के चश्मा हटाने के ऑपरेशन करता हूँ। So that is my super speciality. It's called LASIK super speciality और refractive surgery. Will talk about it.
Uh, बहुत कुछ पूछना है आपसे क्योंकि आजकल लोग बायोलॉजी के बारे में ज़्यादा जान रहे हैं, मेडिकल इंडस्ट्री, मेडिकल प्रोफेशंस के बारे में ज़्यादा जान रहे हैं, एंड आई फील कि फाइनली डॉक्टर्स को सेलिब्रेट किया जा रहा है।
या
इसलिए मैं पहले तो आपसे ये कहना चाहूँगा, हाँ हंड्रेड परसेंट लोग डॉक्टर्स की इंपॉर्टेंस जान चुके हैं, ये समझ चुके हैं कि आप साइंस के योद्धा हो।
स्पेशली आफ्टर कोविड। या
और एक और चीज़ कहना चाहूँगा पहले कि आप बहुत सेक्सी दिख रहे हो ये ड्रेस में।
I will take you through what I am wearing.
Sure.
So जो मैंने पहना हुआ है ना, this is the OT scrubs.
हम्म
तो ये हम कपड़े पहनते हैं जब हम किसी का ऑपरेशन करने वाले होते हैं। सो, जैसे not all super heroes wear capes, some wear the OT scrub.
hmm
So when we wear this uniform we feel doubly triply powerful.
एक रिस्पॉन्सिबिलिटी फील होती है।
Absolutely. That you going to make a difference in somebody's life. कोई ऑपरेशन है, कोई इंसान देख नहीं पा रहा, उसको ऑपरेशन करेंगे, वो दोबारा देख पाएगा। It's a big feeling of positivity and achievement.
Okay, जो आपने कहा कि आपने सुपर स्पेशलिटी की हुई है, बट एक्चुअली पहले आप एमबीबीएस करते हो, फिर आई थिंक आप एमडी करते हो, उसके बाद स्पेशलिटी सुपर स्पेशलिटी होती है।
Yes,
तो एमबीबीएस में पूरे बॉडी के बारे में सीखते हो, एमडी के बारे में एक स्पेसिफिक पार्ट, और फिर स्पेशलिटी या सुपर स्पेशलिटी में उस स्पेसिफिक पार्ट का specific part.
absolutely, या
Correct? बहुत बेसिक सवाल है पहले, एटलीस्ट मैंने ये नोटिस किया है कि eye problems देश भर में बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। करेक्ट उसे एज अ डॉक्टर आप आपने नोटिस किया?
एब्सोल्युटली करेक्ट to say. यस, स्पेशली आफ्टर कोविड हम देख रहे हैं कि जो चश्मा या जो ग्लासेस का इंसिडेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
क्या देखा?
एंड एवरी ईयर हम लोग देख रहे हैं कि दो से तीन परसेंट इंसिडेंस जो है चश्मे का वो बढ़ते जा रहा है। तो आंखों में चश्मे होने की प्रॉब्लम को हम लोग मायोपिया कहते हैं। एंड अगर हम इस तरह की कंट्रीज में देखें, चाइना हो गया, कोरिया हो गया, सिंगापुर हो गया, जापान हो गया, इन सब कंट्रीज में ऑलमोस्ट सेवेंटी टू एट्टी परसेंट लोगों की आंखों में चश्मा लग गया है। और अब स्लोली स्लोली ये इंसिडेंस INDIA में भी बढ़ रहा है और वेस्टर्न कंट्रीज में भी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। सो यूजुअली पीपल आस्क कि भाई ऐसा क्या हो गया कि एकदम से ये सब चीज़ें बढ़ रही हैं। भाई जब हम लोग स्कूल में थे, so you would have realised कि अगर क्लास में पचास बच्चे होते थे तो तीन चार लोगों की आंख में चश्मा लगा होता था।
हम्म
एंड नाउ वी सी कि ऑलमोस्ट आधी क्लास को चश्मा लगा हुआ है। So what has happened suddenly? तो इसमें ना देखो, चश्मा आने के ना दो तीन कारण होते हैं। तो पहला कारण तो होता है जेनेटिक्स, कि भाई अगर हमारी पेरेंट्स की आंख में चश्मे का नंबर है तो बच्चों की आंख में आ सकता है। बट you will find कितने सारे पेरेंट्स ऐसे जिनकी आंख में चश्मा नहीं है, फिर भी उनके बच्चों की आंख में आ गया।
हम्म
तो दो बड़े इंपॉर्टेंट रीजन सामने आ रहे हैं। पहला रीजन आ रहा है ये जो एक्सेसिव काम हम करते रहते हैं मोबाइल फोन, कंप्यूटर, लैपटॉप्स में। देखो क्या होता है कि हमारी जो आई है ना, it is design to see distance, दूर का देखने के लिए बनी है।
हम्म
Now when you are continuously on mobiles, computer, laptops, आप अपनी आंखों को फोर्स करते हैं नियर का देखने के लिए। तो जब आप फोर्स करते हैं तो आंख में कुछ इस तरह के चेंजेस आते हैं कि आंख की जो लेंथ है वो लंबी हो जाती है।
आंख की लेंथ लंबी हो जाती है,
हाँ, सो आई बॉल जो है वो इलोंगेट हो जाती है, लंबी हो जाती है।
मतलब ओरिजिनली गोल होता है बॉल और उसे स्ट्रेच किया जाता है।
या या so when you are looking at mobiles and computers, आपके आंखों में इस तरह की स्ट्रेचिंग होगी, इस तरह के चेंजेस आएंगे कि आई बॉल का साइज जो है वो लंबा हो जाएगा, इलोंगेट हो जाएगा और आंख में माइनस का नंबर चढ़ जाता है। And this has been found in lot of researches, specially कुछ डॉक्टर्स आए थे अमेरिका, यूरोप से, very hi fi big doctors, वो दिल्ली में आए थे एंड दिल्ली के जो टॉप स्कूल्स हैं वहां पे गए थे।
जी।
And they what they realised was that every one kid जो चश्मा पहन रहा था उसके साथ एक ऐसा बच्चा है जिसको पता भी नहीं है कि उसकी आंख में चश्मे का नंबर है। So this is the magnitude of problem.
hmm.
And usually क्या होता है कि अगर बचपन में आप चश्मे का नंबर ना पहनाओ सो और बहुत सारी प्रॉब्लम्स आंख में होनी शुरू हो जाती है।
अगर बचपन में आपको नहीं पता चला।
हाँ, सो अगर आपने बच्चे की आंखें चेक नहीं कराई है, आंख में चश्मे का नंबर है और उसको चश्मा नहीं मिल रहा, तो उससे एक सेट ऑफ प्रॉब्लम्स और हो सकती है।
हम्म। जैसे?
जैसे सबसे पहले तो एक जब तो स्कूल में जाएगा वो परफॉर्म नहीं कर पाएगा, उसको दिखेगा नहीं, तो कितनी बार टीचर्स कंप्लेन करते हैं कि आपका बच्चा परफॉर्म नहीं कर रहा, पता लगता है कि भाई वो तो बोर्ड ही नहीं देख पा रहा, क्या परफॉर्म करेगा। And then what happens is कि अगर आपकी आंख में चश्मा है and you are not giving correct power, तो ये जो नंबर है ना ये जल्दी जल्दी बढ़ता जाता है। So it is very important कि सही पावर बच्चे को मिले ताकि वो नंबर भी ना बढ़े, और प्लस पावर नहीं होगी, वो काम वाम करेगा तो पूरे दिन उसको सिर दर्द, हेडेक, आई एक्स, इस तरह की प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाएंगी।
hmm.
चश्मे का नंबर चढ़ क्यों रहा है? सो आई टोल्ड यू, एक तो जेनेटिक्स रीजन है, देन आई टोल्ड यू कि excessive work on mobile and computer, उससे चढ़ जाता है। एक और चीज मिली है हमें कि अगर आपका सन का एक्सपोजर, धूप का एक्सपोजर स्पेशली बच्चों में अगर कम है तो भी चश्मे का नंबर चढ़ जाता है।
वाह।
सो यू वुड रियलाइज कि जो सिंगापुर जैसी कंट्रीज हैं वहाँ पे इन्होंने स्कूल में मैंडेटरी कर दिया है कि बच्चों को डेढ़ से दो घंटे आउटडोर एक्टिविटीज में सन में जाना ही है, so that that incidence is lowered. But if you are working against the nature, आप धूप में नहीं जा रहे हो, रात को लेट लेट तक काम कर रहे हो, मोबाइल कंप्यूटर्स है उससे ब्लू लाइट निकल रही है, आपका स्लीप साइकिल खराब हो रहा है, सो अल्टीमेटली स्टार्टिंग में तो कुछ नहीं होगा, but when it becomes chronic तो प्रॉब्लम्स तो आएंगी ना।
हम्म। पता है डॉक्टर, क्योंकि हम इतने सारे वीडियो बनाते हैं इंफोटेनमेंट रिलेटेड, हेल्थ रिलेटेड, मेरे रिसर्च के थ्रू मैंने काफ़ी कुछ जाना है बॉडी के बारे में, पर मेरा ये मानना है कि अब क्योंकि बहुत सारे लोग इंटरनेट को पहली बार यूज़ कर रहे हैं, लोग अब जान रहे हैं ब्लू लाइट होती क्या है, मोबाइल फ़ोन यूजेज से होता क्या आपकी आंखों में। एक स्टडी की गई थी जहां ये नोटिस किया गया कि अगर आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो या लैपटॉप यूज़ कर रहे हो और अगर आपको अपनी खुद की आई को रेस्ट देनी है उस यूजेज के बीच, तो every half an hour to forty minutes आपको बाहर जाकर लॉन्ग डिस्टेंस व्यूइंग करनी चाहिए। यानी कि किसी पहाड़ को देखना चाहिए या दूर के बिल्डिंग को देखना चाहिए या क्लाउड्स को देखना चाहिए, ताकि आपके आंखों को रेस्ट मिल जाए। अभी biologically speaking, please correct me if I am wrong, पर मान लो अगर, और ये मैं ऑडियंस को भी कहूँगा, आपकी उंगली आपके सामने रखो और उंगली पर फोकस करो, फिर जो उंगली के उस पार है, दूर है आपसे, उस पर फोकस करो, फिर आपकी उंगली आउट ऑफ फोकस हो जाती है, आपको दो उंगली दिखती है, फिर वापस अपनी उंगली को देखो, फिर वापस वो दूर वाली चीज़ को देखो। बेसिकली यहाँ क्या हो रहा है कि आपके आंखों के अंदर मसल्स होते हैं जो पुश और पुल कर रहे हैं और उस वजह से आंखों का फोकस बदल रहा है। एंड मायोपिया कंडीशन यानी कि चश्मों की कंडीशन बेसिकली यही one of the causes is that वो मसल्स वीक हो जाते हैं।
Uh, थोड़ा सा slightly slightly I just add into that.
Sure.
So सबसे पहले ये जो बताया कि भाई कुछ टाइम मोबाइल कंप्यूटर के बाद break low and look at a distance, this is a scientifically proven thing. इसको हम लोग कहते हैं twenty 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 rule. Okay, this rule और दिस एक्टिविटी इज अडॉप्टेड कि आपकी आंखों में स्ट्रेन ना बने, डिजिटल स्ट्रेन ना बने। या so I just elaborate on that.
डिजिटल स्ट्रेन
देखो क्या होता है when you are long hours on the screen, so when you are looking at the screen, हमारी आंखों का जो ब्लिंक रेट है वो कम हो जाता है। सो, जब आप स्क्रीन पे कंटिन्यूसली फोकस्ड हो, so a normal person is blinking about sixteen to eighteen times in a minute, but when you are focusing on the screen तो आपका ये जो झपकने का रेट है, ब्लिंक रेट है, ये कम होके आठ से नौ बार रह जाता है।
मतलब आप घूरते रहते हो,
सो, जब आप ब्लिंक कम कर रहे हो तो हमारी आंखों में जो टीयर्स बन रहे हैं वो आंख में ठीक से फैल नहीं रहे।
मतलब आप हर किसी की आंखों में मॉइस्चर रहता है, पानी रहता है।
हाँ, सो हमारी आंखों में ऊपर वाले ने आंसू बनाए हैं, बट आंसू तो बन रहे हैं, लेकिन हमारे लिड्स का काम है कि जब हम ब्लिंक करते हैं तो आंसू हमारी आंखों पे फैल जाता है। So when you blinking less, ये आंसू आंखों पे ठीक से फैल नहीं रहे, तो आंखों में ड्राइनेस की प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है। सो, अक्सर यू विल सी जो लंबे समय तक मोबाइल कंप्यूटर पे काम करते हैं, दे कंप्लेन कि हमारी आंखें सूखी सूखी लगती हैं, इरिटेशन लगती है, लाल हो जाती है, चुभन चुभन लगती है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं आंखों पे ड्राइनेस आने के, ठीक है। तो इसके लिए हम थोड़ा सा अभी I discuss about the twenty twenty. तो इसके लिए दो तीन सोल्यूशंस होते हैं। सेकंड क्या होता है कि when you are long hours on the screen, तो जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी आंखें जो हैं they are design to see distance, दूर का देखने के लिए बनी है। अब जब आप पास का देखते हो तो हमारी आंखों को अंदर की तरफ मुड़ना पड़ता है, जिसको हम लोग कहते हैं कन्वर्जेंस। तो मोड़ने के लिए मसल्स यूज होती हैं।
एंड जब हम पास का देखते हैं तो हमारी आंखों के अंदर भी कुछ मसल्स हैं जो हमारी लेंस को मोटा पतला कर सकती है, तो वो भी काम में आती हैं, लेंस को थोड़ा सा मोटा करती है ताकि आप पास का देख पाओ।
हम्म।
अब आप जब लंबे समय तक उसको देखे जा रहे हो तो कुछ टाइम बाद ये मसल्स थक जाएंगी। भाई it is something like glass आपने यूं पकड़ लिया तो इनिशियली तो सब ठीक है, कुछ टाइम बाद हाथ थक जाएगा and you can't hold that glass again. तो कुछ टाइम बाद मसल्स हमारी थक जाएंगी और आपको स्ट्रेन आना शुरू हो जाएगा। सो, इसके लिए what we recommend is twenty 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 rule, which means हर बीस मिनट में बीस सेकेंड का ब्रेक लो और बीस फुट दूर देखो।
बीस फुट काफी है?
हाँ, तो बीस फुट दूर का मतलब एक तरह से डिस्टेंस हो गया। ओके, हाँ, तो बीस फुट एक तरह से डिस्टेंस हो गया, दूर हो गया।
ओके, पर बीस फुट काफी होता है?
तो बीस फुट का मतलब ऐसा नहीं है कि भाई बीस फुट पास है, बीस फुट को हम डिस्टेंस ही मानते हैं क्योंकि बीस फुट के बाद जो लाइट रेज है वो पैरेलल हो जाती है, साइंटिफिक, राइट।
ओके ओके।
सो बीस फुट दूर देखो, उस टाइम हम बोलते हैं कि थोड़ा सा आंखों को ब्लिंक करो ताकि टीयर्स फैलें, थोड़ा सा हम बोलते हैं ज़्यादा इरिटेशन हो रही है तो आंखों में लुब्रिकेटिंग ड्रॉप्स को डाल दो। तो आजकल मार्केट में अवेलेबल है, रिफ्रेश टीयर्स टीजी करके अवेलेबल है, use it three to four times in a day. But अगर ऐसा हो रहा है कि आप मोबाइल कंप्यूटर यूज करते हो और पाँच दस मिनट में आपको आंखों में दर्द होना शुरू हो जाता है, दैट मीन्स कि आपकी मसल्स जो है वो कमजोर है। अब उन मसल्स को स्ट्रेंथन करना है तो वो जो आप एक्सरसाइज बता रहे हो ना कि उसको डबल करना है, फिर उसको देखो, फ्यूज करो and then count till ten, this exercise is basically जो आपकी मसल्स हैं उनकी ट्रेनिंग कर रही है। So it is something like body weak है, भाई आज मैं सपोज पाँच सौ मीटर भाग सकता हूँ, मेरे को बीस, मेरे को सपोज दो किलोमीटर भागना है, so I have to do that gymming, I have to train my body, muscles को स्ट्रॉन्ग करना है।
hmm.
सो अगर आपका दस मिनट में मसल्स थक जाती हैं, so you do these exercises, आंखों की मसल्स स्ट्रेंथन हो जाएंगी और आपकी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। So these are the things we check. कोई आता है ना हमारे पास पेशेंट की, डॉक्टर साहब मोबाइल कंप्यूटर में काम करते हैं, कुछ टाइम बाद आंखों में दर्द हो रहा है, सिर में दर्द हो रहा है, तो ये तीन चार चीज़ें हम लोग चेक करते हैं। यूजुअली इन्हीं में से कोई ना कोई प्रॉब्लम निकलती है।
हम्म। तो बेसिकली मतलब आपको अपनी आंखों के मसल्स को वर्क करना है
हाँ, मतलब कुछ लोगों की तो स्ट्रांग होंगी, कुछ लोगों की वीक होंगी, नहीं जेनेटिकली नहीं, कुछ लोगों की नॉर्मल होंगी, so they can take that strain.
जेनेटिकली. Okay,
कुछ लोगों की स्ट्रेन नहीं ले पा रही, उनकी हमें एक्सरसाइज करनी है।
but practically speaking 2024 perspective से जो हम बच्चों में देख रहे हैं, और बच्चों में अक्सर उनकी बॉडी हेल्दी होती है नेचुरली स्पीकिंग, पर अगर बच्चों की आंखें भी कमज़ोर हो रही है, मतलब एज अ सोसाइटी हम सारों की आंखें कमज़ोर हो रही है, फेयर टू से?
हम्म, या फेयर टू से
ये सच है कि जितना आप दूर देखें, मतलब 20 फीट के बदले मान लो आप 100 फीट दूर देख रहे हो, तो आपकी आंखों में ज़्यादा रेस्ट फील होती है, डू यू थिंक?
आप ट्वेंटी फीट के बियॉन्ड देख लोगे, so it is your distance.
जी।
तो ट्वेंटी फीट पे देखो, थर्टी पे देखो, फोर्टी पे देखो, हंड्रेड पे देखो, इन्फिनिटी पे देखो, they will relax your eyes.
ओके। हम्म। Okay, ताकि लोग थोड़ा सा ज़्यादा जग जाए इस podcast में, मैं आपको पूछना चाहूँगा कि अगर आपने किसी का आई बॉल ऐसे फाड़ दिया उनकी स्कल से और काटा उस आई बॉल को, तो आई बॉल के अंदर क्या क्या होता है?
वो बहुत कुछ होता है आई बॉल के अंदर। तो
Okay, case case B, case B को पहले आंसर करो। अगर आपने बस आई बॉल को ऐसे दबा दिया तो क्या क्या निकलेगा?
देखो, आई बॉल जो हमारी आई बॉल ठोस रहती है ना, जो गोल रहती है, ये इसलिए रहती है कि हमारे आंख के अंदर एक प्रेशर है।
हाँ,
हमारे आंख के अंदर कंटिन्यूसली पानी बनता है और पानी निकलता है, उससे हमारी आंख के अंदर एक प्रेशर रहता है, यूजुअली 15-16 मिलीमीटर ऑफ मर्करी का होता है, और वो आंख हमारी ठोस रहती है। तो आपने आंख को निकाल लिया, पहले तो वो पानी वानी बनना बंद हो जाएगा, तो थोड़ा तो प्रेशर कम हो जाएगा, सॉफ्ट वैसी हो जाएगी। और अगर आपने उसको दबा दिया यूँ, तो हमारी आंख के अंदर एक जेल होता है जिसको हम विट्रस जेल कहते हैं, वो सारा बाहर आ जाएगा। और कुछ आंख के अंदर लेंस होता है, कुछ और पानी होता है, वो सब बाहर आ जाएगा।
ओके, अभी इसे ज़्यादा गहराई से समझने के लिए, क्या ये सच है कि जो हमारे कैमराज होते हैं, जो एस एल आर्स होते हैं, बेसिकली आंखों के स्ट्रक्चर पर बेस किए गए?
Absolutely correct to say,
तो जो हम कह रहे हैं कि नियर फार के लिए आंखों का फोकस बदलना चाहिए, उसी तरह कैमरे में जब हम फोकस बदलते हैं, लॉजिक और फिजिक्स सेम ही है।
absolutely same.
Okay, now go on.
See what is camera? Camera में एक लेंस है, वो लेंस लाइट आती है, लेंस पिक्चर बनाता है और पीछे एक रील है जहां पे पिक्चर बन जाती है, right?
Hmm hmm
Same phenomena in human eye also. Human eye में भी एक लेंस है, लाइट आएगी, लेंस से पास होगी, और जो फिल्म है आई की उसको हम लोग कहते हैं रेटिना। तो लाइट लेंस से होते हुए आंख का जो पीछे का पर्दा होता है रेटिना, वहां पे फोटो बना देती है, और वो फोटो हमारी आंख में एक नर्व होती है, ऑप्टिक नर्व, उससे ब्रेन कनेक्ट होता है और हम उसको देख पाते हैं। अच्छा, जैसे you see cameras auto focus हैं, सो दे कैन फोकस दूर का, दे कैन फोकस पास का, ऐसी हमारी आई का भी जो लेंस है, it is an auto focus lens. So remember we were discussing कि मसल्स हैं जो लेंस को मोटा पतला कर सकती है, सिमिलरली ये जो लेंस है मोटा पतला होके इट्स एन ऑटो फोकस, इसीलिए हम दूर का भी देख सकते हैं, पास का भी देख सकते हैं। But when you cross the age of 40-45 तो ये ऑटो फोकस मैकेनिज्म आंख का खत्म हो जाता है।
वाह।
सो देन यू नीड पढ़ने के लिए चश्मा चाहिए होता है। हर इंसान का 40-45 साल के बाद पढ़ने का चश्मा आ जाएगा। वो क्यों आ रहा है? क्योंकि जो हमारी आंख में सॉफ्ट लेंस है, जो अपने को शेप को चेंज कर सकता था, दूर का पास का ऑटो फोकस लेंस था, वो एज के साथ हार्ड हो जाता है। तो वो हार्ड हो गया, अब वो शेप चेंज नहीं कर सकता, तो आप दूर का देख पा रहे हो, पास के लिए आपको चश्मा पहनना पड़ता है।
तो हजार साल पहले जब चश्मे होते ही नहीं थे, तब लोग फोर्टी के एज में पहुंचकर क्या करते? लोग जीते थे फोर्टी तक, तब
कुछ नहीं करते थे, पर तो फोर्टी फिफ्टी की एज होती होगी, लेकिन अब क्या करो, फोर्टी के बाद धुंधला दिख रहा है नज़दीक का, तो you have to live with it. भाई ये सब जब चश्मे वश्मे तो अब कुछ टाइम पहले आया ना, जब पहले नहीं होता था, ऐसी कितनी सारी आंखों की बीमारियां होती थी, उनका इलाज नहीं हो पाता था।
लिव विद it.
मोतियाबिंद करके, कैटरैक्ट करके एक प्रॉब्लम है जो ऑलमोस्ट सबको होनी है, उसका ट्रीटमेंट्स नहीं हो पाते थे। तो ये सब धीरे धीरे करके चीज़ें एडवांस हुई हैं।
ऑलमोस्ट सबको होनी है ये।
I'll give you a very significant statement.
Sure.
Given a long enough life, everybody will have cataract और मोतियाबिंद। देखो क्या होता है कि जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो हमारी बॉडी में चेंजेस आ रहे हैं, बाल सफ़ेद हो जाते हैं। सिमिलरली बढ़ती उम्र के साथ जो हमारे आंखों के अंदर लेंस होता है उसके प्रोटीन्स डीनेचर हो जाते हैं एंड धीरे धीरे वो वाइट होना शुरू हो जाता है। तो ये जो नेचुरल लेंस जो नेचर ने क्लियर बनाया, ट्रांसपेरेंट बनाया, शीशे की तरह साफ बनाया, ये जो बढ़ती उम्र के साथ सफ़ेद हो जाता है, इस प्रॉब्लम को हम लोग कहते हैं कैटरैक्ट। एंड कैटरैक्ट का सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, ये भी बहुत ज़रूरी है हमें समझना, क्योंकि we find lot of misleading advertisements. कई बार हम लोग देखते हैं कुछ ड्रॉप्स आ गए जिससे कैटरैक्ट ठीक हो सकता है, कोई गोलियां आ गई, कुछ लोग कहते हैं योगा कर लो, आंखों की मसाज कर लो, कैटरैक्ट ठीक हो जाएगा। कुछ भी साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है। आज की डेट में भी कैटरैक्ट या मोतियाबिंद का सिर्फ एक ही इलाज है कि ऑपरेशन से वो जो आंख के अंदर लेंस वाइट हो गया, सफ़ेद पड़ गया, उसको निकाल दो और उसकी जगह पर एक नया साफ सुथरा लेंस डाल दो, राइट। तो ये जो कुछ ड्रॉप्स वगैरह आ गए हैं जो क्लेम करते हैं कि हम कैटरैक्ट को रिवर्स कर देंगे या कैटरैक्ट को ठीक कर देंगे, it is scientifically not possible, क्योंकि आप एजिंग को नहीं रोक सकते ना। ऐसी कोई दवाई आज तक नहीं बनी कि एजिंग रुक जाए, आप बढ़ने से रुक जाए। तो अगर आप बुढ़ापे को नहीं रोक सकते तो बुढ़ापे से होने वाली जो प्रॉब्लम है उसको कैसे रोक लोगे?
ओके, सॉरी कि podcast के इस स्टेज में ही मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ, पर ये जो कैटरैक्ट का ऑपरेशन है, आप उस ऑपरेशन के बारे में बता सकते हो कि आंखों को काटते कैसे हैं ये वो?
राइट। देखो कैटरैक्ट सर्जरी जो है ना टाइम के साथ बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई है। तो पहले जो कैटरैक्ट सर्जरी होती थी उसमें हम क्या करते थे कि आई जो है उसमें एक बड़ा सा कट लगाया और आंख के अंदर जो वाइट लेंस हो गया उसको निकाल दिया और एक नया लेंस डाल दिया।
पर कट कहाँ?
आंख के ऊपर
या आईब्रो के नीचे?
नहीं। सो ये if you lift this and you see this black portion, इसके ऊपर लगेगा कट।
हाँ, ओके।
लेकिन it was a big cut, तो लेंस को हम लोग साबुत निकालते थे, तो इतना बड़ा कट लगता था तो उसमें स्टिचेस लगते थे, रिकवरी स्लो होती थी और बहुत ज़्यादा रिहेबिलिटेशन अच्छी भी नहीं होती थी।
आईबॉल में स्टिचेस, my God,
आई बॉल में स्टिचेस, और वो भी कुछ पहले टाइम में स्टील के स्टिचेस लगते थे, अब ये सब एडवांस सूचर्स, नायलॉन वगैरह आ गए हैं।
आय हाय।
सो नाउ व्हाट हैपेंड कि टाइम के साथ टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई। सो इसके बाद एक फेको इमल्सिफिकेशन करके टेक्नोलॉजी आई और अब जो आ गई है that is the laser based technology. So अब जो कैटरैक्ट के ऑपरेशंस हैं इनमें कोई दर्द नहीं है, कोई इंजेक्शन नहीं है, कोई टांका नहीं है, कोई ब्लेड नहीं है, कोई पट्टी नहीं है, कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं है, ओनली ड्रॉप्स।
एनेस्थीसिया होती है? मतलब इंसान जगा रहता है।
You are wake, nice and awake, सब कुछ सुन सकते हो, देख सकते हो, डॉक्टर के हाथ वाथ चल रहे हैं, बट आपको फील कुछ नहीं होता,
फील होता क्या है फिर?
कुछ भी फील नहीं होता, बस ऐसा लगता है कि आंख पे हल्का सा प्रेशर लग रहा है।
Pain?
No pain, absolutely zero pain. And the magic is only drops. तो ड्रॉप डाली, दस मिनट के लिए आंख सुन हो गई, दस मिनट में ऑपरेशन भी हो गया। ऑपरेशन सारा लेजर से होना है, तो रिकवरी इंस्टेंट है। आज करा, कल से दिखना शुरू, दो दिन के बाद अपने काम पे लग जाओ। फिर भी we are the blind capital of the world और उस INDIA, और उसका कारण है कैटरैक्ट, बिकॉज हमारे कंट्री में इतने ज़्यादा पेशेंट्स हैं कैटरैक्ट के, एंड एज डॉक्टर्स हम बहुत कम हैं।
INDIA. और ये जेनेटिकली एक प्रॉब्लम है भारत में? हाँ,
कैटरैक्ट नहीं, cataract is an age related problem.
पर हमारे देश में ज़्यादा कैटरैक्ट है।
हमारी पॉपुलेशन ज़्यादा है ना, so we have the population is high and doctors हमारे कम है।
ओके, वैसे
हमारे देश में करीब पच्चीस छब्बीस हज़ार ही आंखों के डॉक्टर्स हैं, एंड हमें रिक्वायर्ड है डेढ़ लाख आंखों के doctors to match the current burden of cataract.
to match the current demand.
So इतना बड़ा गैप है तो बहुत सारे लोग करा नहीं पाते।
My God,
Plus there is the technologies are not available across the length and breadth of country, तो इंफ्रास्ट्रक्चर की भी कमी है, डॉक्टर्स की भी कमी है, and we become the blind capital of the world. अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज देखो, अमेरिका, यूरोप वगैरह, तो वहाँ पे जो ब्लाइंडिंग का सबसे मेन कारण है दैट इज डायबिटिक रेटिनोपैथी, कि हमारे जो आंख का पर्दा होता है उसमें डायबिटीज की वजह से नुकसान हो गया। That is in America and European developed nations. In our country unfortunately it is cataract. और कैटरैक्ट को हंड्रेड परसेंट ठीक करा जा सकता है दस मिनट के ऑपरेशन से, but because the burden is so much then we are lagging behind.
कितना महंगा होता है वो ऑपरेशन
Cataract surgery तो हमारी कंट्री में फ्री में भी होती है। It can range from free and it can go up to two lakh rupees an eye also. So ये in a private it will depend कि आप कैटरैक्ट में लेंस कौन सा डलवा रहे हो, कौन सी टेक्नोलॉजी से करा रहे हो।
in a private hospital?
So you have basic lenses and then you have advanced lenses. इस तरह के लेंसेज भी हैं कि हमने आपका कैटरैक्ट का ऑपरेशन करा और आपको चश्मा भी नहीं पहनना, दूर के लिए भी नहीं पहनना, बीच के लिए भी नहीं पहनना, पास के लिए भी नहीं पहनना। So there are variable lenses, variable technologies and इनके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन से it can range between free to almost two lakhs per eye.
मतलब उस एक सर्जरी से एक्चुअली आंखों का नंबर भी चला जा सकता है।
हम्म, आजकल टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि कैटरैक्ट सर्जरी में हमने जो लेंस डाला वो इस तरह से हम कैलकुलेट कर लेते हैं कि कैटरैक्ट तो ठीक हो ही गया, साथ साथ चश्मा भी ठीक हो गया।
तो डॉक, जब मेरा खुद का आई ऑपरेशन हुआ था, आई फील कि it really change my life, क्योंकि मैं मीडिया प्रोफेशनल हूँ, uh, मैं टेलीप्रॉम्प्टर पढ़ पा रहा था, which was a big deal for me.
हाँ, या
पर मैंने देखा कि I hate saying this publicly, but people started treating me differently in a nice way. तो आई फेल्ट कि मेरी पूरी लाइफ बदल गई उस आई ऑपरेशन की वजह से। और एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि आई ऑपरेशन से मेरी बहुत फटती थी पहले, बहुत डरता था आईज को लेकर, जब I couldn't even wear contact lenses क्योंकि मेरी आईज बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थी।
यूजुअली लोग ऐसा सोचते हैं कि चश्मा हटाने का ऑपरेशन वो लोग करा रहे हैं जो अच्छा दिखना चाहते हैं। सो, ये जो चश्मा हटाने के ऑपरेशन है ना, ये यूजुअली पोर्ट्रे करे जाते हैं एज कॉस्मेटिक सर्जरीज, कि इनकी ज़रूरत नहीं है, आप अच्छा दिखना चाहते हो तो करवा लो। But more than that, it is a kind of visual rehabilitation for patient. फिर आप ये सोचो कि एक बंदे का तीन चार का भी चश्मा अगर लगा हुआ है तो चौबीस घंटे उसको चश्मा पहन के रखना है। अगर वो चश्मा नहीं पहनता तो आधा vision उसका हैंडीकैप हो जाता है। So it is mainly for improving your life, for adding convenience. अब मान लो कोई क्रिकेट खेलना चाहता है, फुटबॉल खेलना चाहता है, स्पोर्ट्स करना चाहता है, नहीं कर सकता चश्मे के साथ।
हम्म
स्विमिंग करनी है, नहीं कर सकता चश्मे के साथ। So it's a big burden and a hurdle in your life. So it is more for your convenience rather than cosmetic. हाँ, कॉस्मेटिक करा रहे हैं लोग। एंड देन वी सी कि काफ़ी सारे बच्चे जो गवर्नमेंट जॉब्स में जाना चाहते हैं, अब आपको आर्मी में जाना है, पुलिस में जाना है, चश्मा पहन के थोड़ी चोर का पीछा करोगे, you have to fight on the border, चश्मा पहन के तो बर्डन हो गया ना, एक हर्डल हो गया। So all these government jobs, इनमें भी मैंडेटरी है कि आप बिना चश्मे के आओ। So lot of people are getting these procedures done to clear the government jobs also. And just एक नाम का ये सर्जरी है, मतलब क्योंकि हम ऑपरेशन थिएटर में कर रहे हैं, so we call it a surgery, but you know you have gone through it, it is nothing like a surgery. कोई दर्द नहीं है, कोई इंजेक्शन नहीं है, कोई टांका नहीं है, कोई ब्लेड नहीं है, कोई पट्टी नहीं है, कोई हॉस्पिटलाइजेशन नहीं है, बस it's a walk in walk out. आए, दस मिनट में ऑपरेशन हो गया, अगले दिन vision क्लियर हो गई, दो दिन बाद अपने काम पे लग जाओ।
हम्म
तो इसमें क्या हुआ, like we were discussing about SMILE, तो ये जो चश्मा हटाने की टेक्नोलॉजीज है ना, they are about thirty years old now. तो तीस पैंतीस साल का हमारे पास एक्सपीरियंस एंड डाटा भी है, and it is being refined over the time. जैसे आईफोन इलेवन के बाद ट्वेल्व आ गया, होंडा सिटी का फेस लिफ्ट आ गया, नया मॉडल आ गया। तो जो पहले ऑपरेशन आया था that was something LASIK. LASIK stands for laser assisted in situ keratomileusis. Basically laser का यूज कर रहे हैं चश्मा हटाने के लिए। तो पहले लेसिक नाम का प्रोसीजर आया, लेसिक के बाद स्माइल आया, वी डिड स्माइल. उसके बाद हमारा कॉन्ट्यूरा करके आया, और अब जो लेटेस्ट आ गया that is by the name of SILK.
Silk.
या the SILK stands for smooth incision lenticule keratomileusis. It is an advancement of the SMILE procedure only. And basically ना, ये जब नए नए प्रोसीजर्स आते हैं तो इसमें क्या हो जाता है कि टाइम के साथ द टेक्नोलॉजी इज बीइंग रिफाइंड, तो क्वालिटी बेटर हो रही है। So what the vision quality that you get with SMILE and LASIK, उनसे बेटर क्वालिटी कॉन्ट्यूरा सिल्क में मिल जाती है। अब the recovery is becoming almost instant. So we say आज ऑपरेशन का सोचो, कल करा लो, परसों से अपने काम पे लग जाओ। And safety is being increased over the time. So now we say कि कॉम्प्लिकेशंस का चांसेस जो हैं दे आर जीरो.
मैं बस ये कहना चाहूँगा ऑडियंस को कि लिटरली ऑलमोस्ट पेन फील ही नहीं होता, बट साइकोलॉजिकली थोड़ा सा स्कैरी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, आपको बस खुद के दिमाग को कॉन्कर करना है सर्जरी के लिए।
It is the fear of that word, मेरा सर्जरी होने वाला है, मेरा ऑपरेशन होने वाला है, वो भी आँख में ऑपरेशन हो रहा है, इतना डेलिकेट टिश्यू, तो वो फियर ऑफ सर्जरी है।
हम्म,
लेकिन कुछ करना थोड़ी है, लेजर ऐसे भी सर्जरीज हैं जो लेजर टच भी नहीं करते हम आँख को, बस लेजर डाल दिया और चश्मा दिया।
हाँ, आई थिंक इन सर्जरीज को लेकर ना लोग डरते हैं उस मशीन की साइज को देखकर कि यार ये पूरी मशीन मेरे आँखों पर बैठेगी <laughs> और आवाज आती है उस मशीन से, बट एक्चुअली कुछ फील नहीं होता।
इतनी बड़ी मशीन, इतनी सी आँख, नहीं होता।
एट द मोस्ट पता क्या फील हो रहा था मुझे कि बस कुछ आँखों के साथ हो रहा है और साइकोलॉजिकली मुझे बस शांत रहना था।
या
uh, उस सुबह मैंने अच्छी सी मेडिटेशन करी, सर्जरी के लिए गया, कुछ फील नहीं हुआ।
हम्म,
एंड लिटरली जब आप दो तीन दिन बाद उठते हो सुबह और आपको दुनिया दिखती है चश्मों के बिना, बहुत अच्छी फीलिंग होती है कि आपको डिस्टेंस वाली चीजें इन फोकस दिख रही है।
it's magical, it's magical experience.
It's probably one of the best feelings I had in my life कि चौदह साल के चश्मों के बाद ये हुआ।
And the या and the beauty is that it is instant, it's magical. आज करा, कल हट गया आपका, एंड परसों you are back to full fledged. That is the beauty of the advance procedures.
जब हम प्रोसीजर्स की बात कर रहे हैं, ऑडियंस के लिए हमेशा मैं कॉस्ट के बारे में भी पूछता हूँ, कॉस्ट बता दो सर।
हाँ, कॉज बताएँगे। यूजुअली क्या होता है, the only issue with these surgeries are कि जब भी किसी पेशेंट को ये ऑपरेशन कराना है तो यूजुअली उसको अपनी पॉकेट से खर्च करना पड़ता है। क्या होता है, जैसे हमारे कुछ गवर्नमेंट पैनल्स हैं, C G H S, E C H S, these panels don't cover these surgeries. वो कहते हैं ये तो कॉस्मेटिक है जी, इंसान अच्छा दिखने के लिए करा रहा है तो हम लोग कवर नहीं करेंगे। आयुष्मान भारत है, गोल्डन कार्ड, वो भी कवर नहीं करता, जैसे कॉस्मेटिक है। इंश्योरेंसेज हैं, वो भी यूजली कवर नहीं करती। वो कहते हैं चलो हाई नंबर होगा, सात आठ का नंबर है तो कवर कर देंगे, छोटे नंबर तो आप कॉस्मेटिक के लिए करा रहे हो। तो यूजुअली पेशेंट को अपनी पॉकेट से खुद पे करना पड़ता है। हाँ, these प्राइवेट हॉस्पिटल जैसे हम लोग भी हैं, we give EMI services, लेकिन गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, एम्स को अगर हम छोड़ दें तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ये अवेलेबल ही नहीं है। So because the burden comes on the patient, so this is a very sensitive matter कि इनकी कॉस्ट कितनी है। देखो, पुरानी टेक्नोलॉजीज जो लेसिक वगैरह हैं वो तो बीस पच्चीस हज़ार में हो जाता है, बट ये जो एडवांस टेक्नोलॉजीज हैं, कॉन्ट्यूरा हो गया, सिल्क हो गया, इन सब की कॉस्ट करीब एक से लेके एक बीस, मतलब एक लाख के करीब आपकी पड़ जाती है। तो यू एक्सपेक्ट कि एक लाख का खर्चा तो आएगा ही आएगा अगर चश्मे का नंबर हटवाना है।
मैक्स 1.2।
Max 1.2, 1.3 depending on the doctor, on the location of the hospital. अब you get it done in Mumbai और दिल्ली, थोड़ा सा ज़्यादा होगा।
मेरा मानना यह है कि ये एक बॉडी ऑल्टरेशन है और आपको कॉस्ट के बारे में सोचना नहीं चाहिए, बल्कि ये सोचना चाहिए कि आप कौन से डॉक्टर के पास जा रहे हो।
एब्सोल्युटली नॉट। भाई अगर दस बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देके आप बेटर क्वालिटी vision ले सकते हो, बेटर सेफ्टी ले सकते हो, तो why not.
और अगर अभी अफोर्ड नहीं कर सकते तो रुको कुछ साल, पैसों को इकट्ठा करो, क्योंकि ये एक बहुत बढ़िया सेल्फ इन्वेस्टमेंट होती है according to me।
And in the long run You are spending more money on glasses and contact lenses compared to these laser procedures.
Glasses, correct.
And it is permanent. That is the beauty of it.
Also मैं फिर भी ये कहना चाहूँगा कि वो जो फीलिंग जनरेट हुई मेरे दिमाग में, दिल में ऑपरेशन के बाद, there is nothing that has matched it in my life.
Yeah.
बहुत क्रेजी फीलिंग होती है जब आप पूल में जाते हो चश्मों के बिना, आपको सब दिखता है, आप पानी के अंदर जा सकते हो, you can see things.
Yeah. Yeah.
That feeling is unmatchable. आपको लगेगा कि आपका बचपन लौट गया।
Right. So you would agree with me, na? It is less of cosmetic, more for convenience, comfort and visual rehabilitation.
या Even more so क्योंकि मैं मीडिया प्रोफेशनल, तो मेरे लाइफ में और भी इम्पैक्ट हुआ है।
Yeah. As professional, you need that.
हाँ, a lot. Like it's been the best medical decision of my life, that's what I will definitely say.
Yeah.
ताकि लोग ज़्यादा समझे इस सर्जरी के बारे में, एग्जैक्टली सर्जरी की बायोलॉजी के बारे में बताओ कि हो रहा क्या है इन सर्जरीज में, लेज़र यूज क्यों होता है इसमें।
See, let us understand कि ये जो लेजर्स हैं, ये चश्मा हटा कैसे रहे हैं, राइट?
हम्म,
तो ये जो सारे लेजर्स हैं, ये हम लोग करते हैं हमारी आँखों का जो काला हिस्सा होता है, जिसको हम कॉर्निया कहते हैं, काली पुतली कहते हैं, आंख का शीशा कहते हैं, उस पे करा जाता है।
मतलब जो कलर्ड हिस्सा होता है।
नहीं, वो आपको अभी सामने से तो काला लग रहा है, लेकिन it is a transparent structure, इसको कॉर्निया कहते हैं हम। तो हमारी आगे ना आँखों के ये जो काला हिस्सा है ना, दिस इज नॉट काला, काला आ रहा है हमारी आँख में एक आयरिस है, उसका कलर है। तो आप देखो किसी का काला है, किसी का भूरा है, किसी का ग्रे है, किसी का ब्लू होता है, किसी का ग्रीन होता है। So that is the colour of iris.
हम्म,
ये जो है उसके आगे वाला हिस्सा है जिसको कॉर्निया या काली पुतली आंख का शीशा कहते हैं। That is a transparent structure. तो ये सारे प्रोसीजर्स हमारे कॉर्निया पे हो रहे हैं। And what we are doing is कि कॉर्निया का एक कर्वेचर है, उस कर्वेचर को हम इस तरह से चेंज कर देते हैं कि चश्मे का नंबर ठीक हो जाता है, राइट। तो अब इसको करने के लिए अलग-अलग लेजर्स हैं। जो कॉन्ट्यूरा है और वो लेसिक है, ये एक तरह से सिमिलर तरीके से काम करते हैं, जहाँ पे हम लेजर से थोड़ा टिश्यू को बर्न करके कर्व करते हैं।
एक minute, can we take one step back कि जिन लोगों के चश्मे होते हैं एक्चुअली उनके कॉर्निया में लफड़ा क्या है?
नहीं, कॉर्निया में कोई लफड़ा नहीं है।
ओके,
जिनके चश्मे का नंबर है उनकी आंख का साइज लंबा है, like I told you starting में।
got hmm
तो अब क्या हो रहा है, आंख का साइज लंबा है तो आंख में जो लाइट आ रही है वो पर्दे से पहले फोकस हो गई, क्योंकि पर्दा तो पीछे हो गया।
गॉट it. हम्म
अब आपको आंख के स्ट्रक्चर में इस तरह का चेंज करना है कि ये जो फोकस यहाँ पे रह गया ये उठ के यहाँ पे आ जाए।
हम्म,
How do you do that? कि जो आंखों का सामने वाला स्ट्रक्चर है उसके कर्वेचर को थोड़ा मॉडिफाई कर दिया।
ये आंखों का जुगाड़ कर रहे हैं इन सम वेज।
हाँ, जुगाड़ करे, लेकिन बहुत ही तरीके से जुगाड़ कर रहे हैं ताकि पूरी लाइफ कोई टेंशन ना हो।
हाँ, हाँ, मतलब सेफ बायोलॉजिकल जुगाड़ है ये कि आपकी, आपके कैमरे का फोकस मैकेनिज्म थोड़ा सा खराब हो गया, इसलिए आपको चश्मों की जरूरत होती है।
या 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 हाँ,
और यहाँ जो आपका लेंस फिल्टर है उस फिल्टर को मैनिपुलेट करके बायोलॉजिकली सेफली आप अपने फोकस मैकेनिज्म को फिक्स कर।
या under full computer control, artificial intelligence software control, इतना रिफाइंड तरीके से हम उसको मोल्ड कर देते हैं कि ये चश्मे का नंबर हट जाता है। अब इसको करने के लिए there are different kinds of lasers. तो जो लेसिक एंड कॉन्ट्यूरा वाले लेजर हैं, they are burning lasers. Burning में मतलब ले मैन लैंग्वेज बर्निंग है, अब्लेशन कहते हैं उसको। तो हम जो टिश्यू को थोड़ा सा बर्न करके या अब्लेट करके कर्व को चेंज कर देते हैं। और जो स्माइल टेक्नोलॉजी है जिसका एडवांस वर्जन सिल्क आ गया, that is a cutting laser. तो उसमें हम आंख के अंदर एक थोड़ा सा टिश्यू का पीस काट के निकाल देते हैं। Sounds very scary but it's, it's a piece of cake, happens in 1 minute and next चश्मा हट जाता है।
पेनलेस होता है।
Painless, no pain, no injection, no stitch, no blade, no bandage, no flap, no hospital, walk in walk out.
हम्म।
आए 10 मिनट में बाहर चले गए, कल चश्मा हट गया, परसों से अपने काम पे लगो।
वुड यू से कि एज एन आई सर्जन आपका एक जॉब ये भी रहता है कि आपके पेशेंट को आपको शांत रखना?
आ, ये सबसे बड़ा जॉब है। <laughs> देखिए क्या होता है कि व्हेन यू आर ऑपरेटिंग, जितना पेशेंट रिलैक्स रहेगा उतना वो सर्जन की बात को फॉलो कर पाएगा। So when we are doing your surgery, हम लोग चाहते हैं कि आपकी आंखों की मूवमेंट कम से कम हो। So we ask you to look a light on top. हाँ, थोड़ा बहुत मूवमेंट हो जाए, machine is calibrated in a way कि वो ट्रैक कर लेती है, बट एक्सेसिव मूवमेंट होगा तो sometimes the results can vary, half a dioptre here and there. So then we have to do some touch up procedures, उसको थोड़ा सा फाइन ट्यून करना पड़ता है। But if you are nice and relaxed, आराम से आप सर्जरी करा रहे हो, डॉक्टर के इंस्ट्रक्शन सुन रहे हो, तो 99.99% में तो कुछ नहीं होता, इट इज फॉरएवर।
कभी आपको एक मुश्किल पेशेंट मिला है जो बहुत चिल्ला रहा था?
बहुत सारे मुश्किल पेशेंट्स मिले हैं, कई पेशेंट तो ऐसे ही मिलता है डॉक्टर साहब हम करा ही नहीं सकते, आप हमें बेहोश करके कर दो, but the, the scare of surgery is so much कि people tend to get very panicky at times.
कभी बेहोश किया है किसी को?
फिर बहुत सारों को बेहोश किया है। फिर माहौल ऐसा है ना, आप हॉस्पिटल में आ रहे हो, although we try to make it a different environment, थोड़े फ्रैगरेंस लगाई हुई है, नाइस, uh, ह्यूमरस और maybe you know feel good, uh, content on the TV, but जब आप ऑपरेशन थिएटर में जाते हो, the word operation is a scare in itself, specially आंखों में ऑपरेशन हो रहा है, तो there are people who will panic.
है,
कुछ लोगों को पैनिक से बचाने के लिए थोड़ा सा एंटी एंजाइटी टैबलेट्स दे देते हैं, बट अगर ज़्यादा ओवरली पैनिक हो रहा है तो वी हैव दिस फैसिलिटी कि सिडेट कर दिया या बेहोश ही कर दिया, तो पेशेंट को पता नहीं चलता कि ऑपरेशन कब हो गया।
पर एक बेहोश पेशेंट के आई को आप ऑपरेट कर सकते हो?
हाँ, उसको पकड़े करना पड़ता है। Then there is a different way to do it.
क्या वे होती है?
भाई अगर कोई पेशेंट कॉन्शियस है तो वो तो आपकी इंस्ट्रक्शंस को सुन रहा है ना, so ही can look at the light, ही can keep his eye straight. अब मान लो कोई बेहोश हो गया तो उसकी तो आईज अब रोल्ड अप है ना, so then there are specific instruments, kind of white white.
हम्म, मतलब अंडरटेकर की तरह। ओके। <laughs>
सो उसमें कुछ स्पेसिफिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं, मतलब you can then hold the eye and operate because you still need that stability for the laser to work properly.
आपके लिए मुश्किल होता है ये? Is it annoying
अब तो इतने ऑपरेशन कर लिए, इतने ऑपरेशन कर लिए, इतने ऑपरेशन कर रहे हैं, तो अब तो स्पाइनल लेवल पे ऑपरेशन होते हैं।
आईज के?
भाई you have done so many thousand and thousand lakhs of surgeries, so now it is इतनी प्रैक्टिस हो गई है that you are almost operating at a spinal level and the staff is trained, it's a routine job for them.
ओ okay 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 वैसे।
So 99% तो हम बट आराम से कर देते हैं। कभी कभार एक आध पेशेंट में कुछ इश्यू आता है जहाँ पे we have to put our mind कि इसको कैसे करना है, ठीक करना है, so that is part of life.
और इशू यही है कि पेशेंट की फट जाती है वहाँ।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फट जाती है <laughs>
That's the main issue, right? क्योंकि पता है, ओके, मैं खुद का पर्सपेक्टिव समझाता हूँ। आपको एक लाइट दिखती है उस लेजर के अंदर, आपको बस वहाँ देखना और डॉक्टर की बातें सुननी है, खुद, हाँ, खुद के बॉडी और मन को हल्के से शांत रखना है।
और हो जाएगा।
मैं, मुझे याद है, मैं ना मेरे सारे फेवरेट क्रिकेटर्स का नाम याद रख रहा था कि हाँ 2003 की वर्ल्ड कप टीम ये थी, और डॉक्टर सर्जरी करते जा रहे।
नहीं, I think we are giving over emphasis on the panic part. मतलब 99.99% तो स्मूथली हो जाता है ना। वंस इन अ वाइल कोई आ जाता है जो बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहा है, उसको थोड़ा सेडेट वेडेट करके करना पड़ता है, बट रूटीन अफेयर में नहीं ऐसा होता।
हम्म,
स्पेशली मैं क्या कर रहा हूँ, मतलब मैं थोड़ा बहुत वीडियोस YouTube पे डाले हैं, so people are kind of prepared in the mind कि अच्छा इस तरह से ऑपरेशन होगा। Then we try to show them some videos before the surgery कि भाई देखो इस इस तरह से आपको फॉलो करना है, तो कंफर्टेबल हो जाता है। मतलब
हम्म, आ, best decision of my life, इसलिए that's why I am highlighting this.
best decision of my life to become a LASIK super specialist
ये क्यों कह रहा हूँ? क्यों?
because it's a very rewarding surgery. See, it's a kind of surgery which has a wow effect.
हम्म,
देखो आंखों में कोई भी ऑपरेशन कर लो, आंख में सूजन बनती है और टाइम के साथ vision क्लियर होती है। नाउ लेसिक या जो लेजर वाले प्रोसीजर्स है, द ब्यूटी इज कि आज करो कल vision परफेक्ट हो जाती है। So it's a very satisfactory experience patient के लिए भी कि यार अच्छा हाँ ऑपरेशन हुआ अगले दिन क्लियर हो गई, and for the doctor also because patient comes in with a smile कि कल तक कुछ नहीं दिख रहा था, आज सुबह सब कुछ दिख रहा है। So it's very rewarding for the surgeon also when you see your patient ना इतने खुश हैं, सेटिस्फाइड हैं, फोटो खिंचवा के जा रहे हैं, थैंक्स करके जा रहे हैं।
हम्म।
So that is where you get that motivation कि भाई you know you doing good work.
आ, हम ना आईज को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं as a, as human beings. Actually जो भी डेटा दुनिया में है उसमें से बहुत सारा डेटा हमारी आईज के थ्रू हमारे ब्रेन में एंटर हो रहा है, and you realise that after the surgery.
Hmm.
थोड़ा पोस्ट सर्जिकल केयर के बारे में भी बताइए कि आई थिंक 2-3 डेज का ही पोस्ट सर्जिकल केयर रहता है ज़्यादा।
With the latest technologies, silk वाली जो है उसमें तो 24 आवर्स का है, आज करा कल से अपने काम पे लग जाओ। फिर भी वी टेल पेशेंट्स कि टेक इट ईजी, ऐसा कोई रश नहीं है लाइफ में, it's a surgery you underwent and treat it like a surgery. दो तीन दिन थोड़ा सा रिलैक्स हो जाओ, बॉडी को सेट तो होने दो नए सिस्टम के साथ, and then get back to your work. So I tell all my patients कि आज ऑपरेशन करा, फ्राइडे ऑपरेशन कराओ, सैटरडे संडे छुट्टी लो, मंडे से अपने काम पे लग जाओ।
Hmm.
अच्छा, इसके बाद पोस्ट ऑप में बेसिकली पेशेंट्स को थोड़ा दवाइयाँ डालना होता है। तो ये जो सारी लेजर सर्जरीज हैं, इनका जो मेन साइड इफेक्ट है दैट इज ड्राइनेस, कि आंखों में सूखापन बनेगा और उसको ठीक होने में दो तीन महीने लगते ही लगते हैं। So you have to be prepared कि ऑल्दो दो दिन बाद अपने काम पे लग गए, लेकिन दो तीन महीने तक दिन में तीन चार बार ड्रॉप्स को डालना पड़ेगा।
Hmm. Very small price to pay.
Very very small.
I think लोग इसलिए भी डरते हैं लेसिक से क्योंकि एक अजम्पशन है कि वो कुछ हेलो इफेक्ट होता है। मेरे साथ नहीं हुआ था, आई डिडंट फील इट।
देखो, LASIK when it started, it the technology was in infancy. अभी तो आई थी ना, तो उस टाइम पे तो साइड इफेक्ट ज़्यादा ही होते थे। रात के टाइम की vision थोड़ी डिस्टर्ब्ड होती थी, रात को आप गाड़ी वाड़ी चला रहे हो थोड़ा लाइट फैलती थी जिसको ग्लेयर स्टारबर्स्ट कहते हैं, या हेलोज दिखते थे लाइट के अराउंड, थोड़ा छल्ला सा दिखता था। But all the side effects are thing of past now. LASIK तो हम आजकल ज़्यादा करते ही नहीं है, we have moved on to Contoura and silk. तो ये वाली प्रॉब्लम्स इन जो नई टेक्नोलॉजीज है ना, इनमें ऑलमोस्ट जीरो हो गई है।
Uh, ये सच है कि अगर आपने लेसिक जो सबसे बेसिक फॉर्म ऑफ सर्जरी है, जो आपने कहा कि बीस तीस हज़ार की होती है, अगर वो करी तो मैंने सुना है कि पाँच दस साल बाद फिर से करनी होती है। Is it true?
It will vary person to person.
LASIK में
हाँ, लेसिक करा लो, स्माइल करा लो, सिल्क करा लो, कॉन्ट्यूरा करा लो, कुछ भी करा लो, एक आईसीएल करके भी होता है। Any procedure that you go through, usually maximum लोगों को कुछ नहीं होता। Once it is done it is with you forever, permanent है। बट है तो ह्यूमन बॉडी ना, and human body can change itself, it's a living tissue, breathe कर रही है आंख, ब्लड वेसल्स हैं। So at times very rarely we see कि कुछ लोगों का नंबर थोड़ा बहुत आ गया। मान लो किसी ने पाँच छः का नंबर हटाया था, दस पंद्रह साल सब कुछ बढ़िया निकला, उसके बाद थोड़ा सा आधा पौना नंबर आंख में आ गया। तो अगर ऐसा हो भी जाता है तो nothing to panic, go back to your doctor, थोड़ा सा लेजर डाल के उसको टचअप करके ठीक कर देंगे। तो उसको solving that issue is a piece of cake.
Uh, मुझे अगेन याद नहीं, पर जब मैं उस ऑपरेशन के बारे में पढ़ रहा था मेरे खुद के ऑपरेशन के लिए, कॉर्निया थिकनेस का एक फैक्टर होता है, मतलब आपका कॉर्निया का थिकनेस थोड़ा सा होना चाहिए ज़्यादा, करेक्ट?
कॉर्नियल थिकनेस जो है ना, that is one of the important factors जो हमें देखना होता है चश्मा हटाने के लिए। देखो, ये जो सारे लेजर ऑपरेशंस हैं, ये कॉर्निया का कर्वेचर चेंज कर रहे हैं, जैसे मैंने बताया। तो ये चेंज कर कैसे रहे हैं? कुछ कॉर्निया को हटा के। तो मैंने बताया जैसे बर्न करके भी हटा सकते हैं और थोड़ा कट करके भी हटा सकते हैं। So you need a minimum corneal thickness जिसको मैं पतला कर सकता हूँ और कॉर्निया को मोल्ड कर सकता हूँ। सो अगर कॉर्निया बहुत पतला होगा then we don't want to do laser surgeries.
कितने लोगों में बहुत पतला होता है?
About ten percent.
ओनली टेन परसेंट। और ये जेनेटिक ट्रेट होती है।
This genetic, you born with it.
ओके
पतले कॉर्निया का मतलब ये नहीं है कि आंख खराब है या अबनॉर्मल है। पतले कॉर्निया का मतलब ये है कि लेजर से हम चश्मा नहीं हटा सकते, क्योंकि कॉर्निया को लेजर में हम और पतला करेंगे।
जी।
Now you already have a thin cornea, you born with it, उसको और पतला करा, so there could be a possibility कि आप सेफ्टी लिमिट के नीचे चले जाओ और फिर कॉम्प्लिकेशंस आ जाएंगी।
हम्म हम्म
तो जो इस तरह के पेशेंट्स होते हैं ना, जिनका कॉर्निया पतला होता है या जिनका नंबर बहुत हाई है, जैसे ये जो लेजर्स हैं ये आठ नंबर तक का चश्मा हटा सकते हैं, पर चश्मे का नंबर तो तीस भी हो सकता है, पच्चीस भी हो सकता है।
तीस
अभी I operated a patient who has minus thirty चश्मे का नंबर था, कुछ नहीं दिखता, इतना मोटा चश्मा पहनते हैं वो, लाइफ बिल्कुल यूजलेस हो जाती है, चश्मे से छोटा छोटा दिखता है, साइड की नज़र ख़राब हो जाती है।
है? तो दिखता क्या है?
उनके लिए तो एक लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस हो जाता है, लाइफ यू टर्न हो जाता है जब किसी का तीस नंबर का चश्मा हटाते हैं।
बट तीस नंबर फॉर्म कैसे होता है?
आ गया ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी में कुछ भी हो सकता है। ह्यूमन बॉडी किसी को समझ थोड़ी आई है आज तक। As doctors also we just know twenty percent about human body, eighty percent तो पता ही नहीं है। God has made it and God did not give us any manual to read कि ह्यूमन बॉडी को ट्रीट ऐसे करना है। So whatever we are doing ना, this is all evidence based. इतने सालों में जो हमने डॉक्टर्स ने सीखा, पढ़ा, ह्यूमन बॉडी के बारे में अंडरस्टैंडिंग हुई, वही नॉलेज आगे पास ऑन हो रही है, उसी को डेवलप करते जा रहे हैं। So I just come to that point कि तो ये लेजर जो है आठ नंबर तक हटाएंगे।
जी।
अब किसी का नौ, दस, पंद्रह, बीस, तीस का नंबर है, उनको कैसे हटाओगे? So then there is another technology जिसको आई सी एल कहते हैं। So I C L is like a contact lens. तो कॉन्टैक्ट लेंस हम आंखों के ऊपर लगा रहे हैं, आई सी एल एक लेंस होता है जिसको परमानेंटली आंख के अंदर डाल देते हैं। तो एक तरह से पावर जो आप बाहर पहन रहे थे वो आंख के अंदर आ गई और बाहर से चश्मा पहनने की जरूरत नहीं है। ये भी बहुत पॉपुलर टेक्निक है and it's all U S F D A approved.
ये ग्लास होता, लाइक मटेरियल क्या है उसका?
It's made of a special material called collamer. It's a very small, it's a flexible material. It's made of a special material called collamer. Flexible material है, छोटे से इंसीजन से आंख के अंदर चला जाता है and it's a biocompatible material. That mean it can stay in your eye for hundred years और कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई रिएक्शन नहीं होता। सो, जिनका चश्मे का नंबर छोटा है वो लेजर्स करेंगे, जिनका चश्मे का नंबर हाई है या कॉर्निया की थिकनेस कम है या आंखों में ड्राइनेस ज़्यादा है क्योंकि लेजर ड्राइनेस करेंगे, या आंखों में कुछ केरेटोकोनस की प्रॉब्लम, तो ऐसी कुछ कंडीशंस होती है जहाँ पे फिर हम लेजर से चश्मा नहीं हटाते, फिर आंख के अंदर लेंस डाल के जिसको आईसीएल कहते हैं उससे चश्मा हटाया जाता है।
मतलब मुझे मेडिकल कॉन्वर्सेशन इतने कूल क्यों लगते हैं? क्योंकि आप लोगों से पता चलता है कि कुछ भी पॉसिबल है <laughs> आज की दुनिया में, साइंटिफिकली स्पीकिंग।
हाँ, I know, अभी few years back this this was almost a dream,
Few years back मतलब how long back?
about twenty years back.
2003, 2004।
तब इतना डेवलपमेंट नहीं था, मतलब आज की स्टेज में तो बहुत ज़्यादा हम लोग टेक्नोलॉजी में एडवांस हो चुके हैं। फिर भी हम कहते हैं अगर सौ लोग चश्मा हटवाना चाहेंगे तो सौ में से एट्टी लोग ही हटा सकते हैं, बीस को अभी पहनना पड़ेगा। There so many things about human body.
पर शायद दस साल में वो बीस भी हटा देंगे।
Maybe we are hopeful, every day technology is advancing.
okay, जो आपने कहा कि दस परसेंट पॉपुलेशन की कॉर्निया बहुत पतली होती है, so they can't go for these procedures.
No.
वो जो नाइन्टी परसेंट बचे they can go for it. तो
हाँ, 90% में भी the other reports come good. देखो, किसी को चश्मा हटाना है ना, उसको कुछ तरह के क्राइटेरियाज फुलफिल करने होंगे। तो एक तो बेसिक क्राइटेरिया है कि हमारी एज 18 से ऊपर होनी चाहिए, चश्मे का जो नंबर है वो पिछले 6 महीने से स्टेबल होना चाहिए। छोटा मोटा वेरिएशन हो गया आधे पौने का, पॉइंट टू फाइव का, doesn't matter, but more और less it should be stable. जो लेडीज़ हैं they should not be pregnant और ऑन ब्रेस्ट फीडिंग। अच्छा, कुछ ऐसी दवाइयाँ आप ना खा रहे हो जिससे बॉडी का इम्यून, इम्यूनिटी या इम्यून रिस्पॉन्स जो ऑल्टर हो जाएगा, जैसे स्टेरॉइड्स होते हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट्स होते हैं,
वो मतलब लूपस जैसे,
हम्म, लूपस वाले नहीं कराएंगे, ठीक है। अच्छा, साथ में आपकी आंख में और कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, मेनली चश्मे का नंबर ही होना चाहिए। So once you fulfil these criterias, फिर आप एक हॉस्पिटल में जाते हो जहाँ पे ये ऑपरेशंस हो सकते हैं। उस हॉस्पिटल में भी आपके 12-15 तरह के टेस्ट होंगे। Those, all those test should come normal and then you are a fit candidate for the surgeries. वहां पे भी कोई भी ऊपर नीचे टेस्ट हो गया, we better avoid the surgeries.
but Usually ऐसे लफड़े नहीं होते।
भाई आजकल कम है, लेकिन किसी कोई मिलेगा तो उसको मना करना इज अ बेटर ऑप्शन, मतलब ज़बरदस्ती नहीं करना। मतलब अगर आपका डॉक्टर बोल रहा है कि आप सर्जरी मत कराओ, चश्मा पहन लो, सो डोंट डू दिस कि इस डॉक्टर ने मना कर दिया दूसरे डॉक्टर के पास करा लिया, मतलब there is a reason why is saying no. तो रिपोर्ट से पता लग जाता है who is a fit candidate and who would have problems later on in life.
तो मान लो किसी ने वो एक बार ये ऑपरेशन कर लिया और फिर दस साल बाद नंबर वापस आ गया, फिर से कॉर्नियल थिकनेस टेस्ट करना होता?
ये जो वापस आने का मतलब है ना, ये वापस का मतलब ये नहीं कि पूरा नंबर आ गया। मान लो किसी ने 5 नंबर हटवाया, 10 साल बाद अगर कुछ नंबर आएगा तो आधा या पौना, ऐसी फ्लक्चुएशन होती है। ये नहीं कि 10 साल बाद 5 नंबर वापस आ गया। अच्छा, आधा पौना नंबर आया तो थोड़ा सा टिश्यू हटाना, कोई मेजर तो हटाना नहीं, हल्का सा लेजर डाल के उसको पॉलिश कर दिया, ठीक कर दिया। But this is like the rarest of the rarest case, 99.99% में नहीं होता। And because we have so much of trust in these technologies, so I want to tell you this, मतलब as a population, as the number of people, eye doctors और आई डॉक्टर्स के बच्चों ने सबसे ज़्यादा चश्मा हटाने के लेसिक वगैरह के ऑपरेशंस कराए हैं, because we do it every day and we know that it's a very safe and very reliable technology. तो आई डॉक्टर ने तो बहुत ही लोगों ने कराया, उन्होंने अपने बच्चों का भी कराया है।
कॉन्ट्यूरा vision और सिल्क,
सिल्क या
इनमें टेक्नोलॉजिकली स्पीकिंग और बायोलॉजिकली स्पीकिंग मॉडर्न चीज़ है क्या? मतलब how is it better than SMILE?
okay, so basically the basic principle is still the same. भाई गाड़ी को चलना तो चार पहियों पे ही है। Now it can be a Honda City, it can be a Mercedes, it can be a Lamborghini. So they have advanced the machines. So what they've done is कि एनर्जी को बहुत लो कर दिया है। We want to put minimum energy to your eye. फिर एक स्पॉट साइज होता है, स्पॉट डिस्टेंस होता है, उसको कम कर दिया है, विच हेल्प्स बेटर रिकवरी। फिर देर आर अलग अलग टेक्नोलॉजिकल चेंजेस, एक बाई कन्वेक्स लेंटिक्यूल बना रहे हैं, so it's the natural shape of the lenticule, जैसे हमारे कैमरे का लेंसेज बाई कन्वेक्स होता है, so it produces a better picture. So the same Technology, they are only refining with time. So it's just advancing. The same thing is becoming better and better and better.
मतलब ज़्यादा प्रिसीजन के साथ सर्जरी हो पा रही है।
भाई यू कंपेयर आज की होंडा सिटी एंड 20 साल पहले होंडा सिटी, भाई दोनों होंडा सिटी हैं, but the quality has improved, the safety has improved, the performance has improved, अंदर के जो म्यूजिक सिस्टम है वो बेटर हो गया, इंटीरियर बेटर हो गया, एक्सटीरियर बेटर हो गया, but the car is still the same car. Same with this technology. It is like iPhone 11 के बाद 12 आ जाता है, 12 के बाद 13 आ जाता है, but the basic crux is still the same, only the refinements in the procedure.
Doctors को आजकल बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है, बहुत पॉजिटिव चीज़ है ये, क्योंकि आई फील कि एक्चुअली आप लोग हमारे सोसाइटी के हीरोज़ हो, पर आपके स्टोरीज, आपके पर्सपेक्टिव्स अब तक लोगों ने जाने नहीं है।
And specially after Covid people have realized that how important doctors are. And I want to tell you, जो हमारे INDIA का मेडिकल सिस्टम है ना, that is the most robust in the world. आप डेवलप नेशंस में जाओगे ना, अमेरिका वगैरह में, आंखों की प्रॉब्लम है, आंखों के डॉक्टर से मिलने के लिए एक एक दो दो महीना लग जाता है, और अगर चश्मा हटवाना चाहते हो तो एक एक दो दो साल की वेटिंग है वहाँ पे।
मेडिकल सिस्टम होता क्या है, मतलब क्या?
नहीं, मेडिकल सिस्टम में क्या होता है कि हमारा जो INDIA का मेडिकल सिस्टम है, इट्स अ डायरेक्ट सिस्टम। आंखों में प्रॉब्लम है तो आंखों के डॉक्टर से जाके आप मिल सकते हो, ट्रीटमेंट ले सकते हो। जो अमेरिकन सिस्टम्स हैं या जो यूरोपियन सिस्टम्स हैं, इनका क्या प्रॉब्लम है कि आपको आंखों में अगर प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले आपको एक जनरल डॉक्टर से मिलना पड़ता है।
ये गवर्नमेंट ने डिसाइड किया।
That is how the system is made. General doctor को अगर लगता है कि आंखों के डॉक्टर की रिक्वायरमेंट है तो वो आंखों के डॉक्टर के पास रेफर करेगा। अगर उस आंखों के डॉक्टर को लगता है कि एक सुपर स्पेशलिस्ट आई डॉक्टर की रिक्वायरमेंट है तो वो आगे रेफर करेगा। So there are so many steps, और उस स्टेप्स में काफ़ी टाइम पे चीज़ें डिले भी हो जाती है। तो we have so many patients America से आ रहे हैं, यूके से आ रहे हैं, कनाडा से आ रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया से आ रहे हैं। सो, अभी एक लड़की आई थी यूके से, तो मैंने उससे पूछा कि भाई why did you specifically choose to fly down to Delhi, वहाँ पे भी तो सर्जरीज होती हैं। तो she told me कि वहाँ पे एन एच एस है जो यूके का हेल्थ सिस्टम जो है, वहाँ पे अगर आपको लेसिक से चश्मा हटवाना है तो दो साल की वेटिंग है।
हम्म,
या and the cost is crazy, चार हज़ार छः हज़ार पाउंड्स इस तरह की कॉस्ट है वहाँ पे, चार लाख छः लाख इस तरह की कॉस्ट है वहाँ पे।
छः लाख।
एंड INDIA में it is almost one sixth one fourth. तो INDIA में ये सेम ऑपरेशन आपके लाख रुपए में हो जाते हैं। रादर थाईलैंड वगैरह में भी जो कॉस्ट है इन सब सर्जरीज की ज़्यादा है, INDIA में it is much cheaper. And Indian doctors, because इतना पॉपुलेशन है हमारा, we get so much of practice, they are considered the best in the world.
Hmm,
So when somebody is coming from UK, America, all these countries to for this procedures in India, एक तो उनकी जो ये ट्रैवल होता है एक तरह से फ्री हो जाता है, बिकॉज आपका सर्जरी कॉस्ट इतना कम हो गया, and same level of quality, safety and and the professionalism you get in India also.
या शायद बेटर।
Better, because Indian doctors have that experience which probably the foreign doctors don't have because of the population. इतनी पॉपुलेशन है, इतना जो rarest of the rarest problem भी है वो हम इतना देख लेते हैं जो उन्होंने कभी देखी नहीं होती, सिर्फ किताबों में पढ़ी होती है।
हम्म। ये इंडियन मिलिट्री भी कहती है कि क्योंकि हमारी टेरेन इतनी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है भारत की, इसलिए मिलिट्री को एक्सपीरियंस मिल जाता है।
हम्म
और किसी भी जॉब में अगर आपको बेटर प्रोफेशनल बनना है, बेसिकली आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है, ना कि सिर्फ थियोरेटिकल नॉलेज, जो भारत में हमारी पॉपुलेशन की वजह से हो रहा है मेडिकल इंडस्ट्री से।
हम्म हम्म एब्सोल्युटली
आई थिंक इसे ही मेडिकल टूरिज्म कहते हैं।
यस। इसको मेडिकल टूरिज्म फिर बहुत ज़्यादा INDIA में डेवलप हो रहा है because you have all the facilities at almost one six one tenth of cost. तो सारे लोग जो हैं वो उड़ के INDIA आ जाते हैं अपना ऑपरेशन कराने के लिए।
ये इंडस्ट्री ग्रो कर रही है,
Oh, huge billions, and it is predicted to grow almost 10 times in the next 4 to 5 years.
डॉक्टर्स की कमी है बट भारत में,
बहुत कमी है that we are discussing कि population is so much that the total, although we are producing maximum doctors, cataract की surgery like we were talking सबसे ज़्यादा INDIA में होती है, फिर भी हमारी population is so huge that we are not able to take care of the burden fully.
पर ये कमी क्यों है फिर?
भाई कॉलेजेस कम हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर कम है, अभी government is working more, new colleges are coming in, seats are increasing, MBBS की बढ़ रही है, एमएस की बढ़ रही है, slowly slowly we'll be able to bridge the gap. इतना दूर नहीं है, हो जाएगा सब ठीक।
पता है विराट कोहली ने जब पहली बार बैट उठाई थी तो आई एम श्योर कि उनके दिल में कुछ फील हुआ था कि हाँ शायद मैं आगे जाकर क्रिकेटर बनूंगा। उसी तरह जो लोग डॉक्टर बनते हैं, एक्चुअली पहली बार उनके दिल में होता क्या है?
तो मेरी तो इंस्पिरेशन मेरे पेरेंट्स हैं, both of them are doctors, father is an eye doctor only. तो जब से पैदा हुआ I live in that environment, उसी एनवायरनमेंट ग्रो करा है, वही टर्मिनोलॉजी सुनी है, सब कुछ सुना है, तो automatically I developed a passion for it. That is my journey towards ophthalmology. But बाकी मतलब it's a profession that you love being in, it's a white collar profession, it's a profession that comes with lot of respect. So पहले टाइम पे तो यही होता था ना कि किसी प्रोफेशन में जाना है तो डॉक्टर बन जाओ, लॉयर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ। Initially the the trend was like that. Now we have multiple streams opening up, लेकिन एज अ 90 किड हमारे लिए तो तीन चार profession are considered as the the professions to be in actually.
Doctor, engineer, lawyer, CA.
तीन सी है, चार प्रोफेशन है, वाइट कॉलर प्रोफेशंस।
हम्म। Um, ये जो MBBS to MD to super specialization की जर्नी होती है, कितनी मुश्किल होती है टाइम वाइज? I am sure
बारह पंद्रह साल की जर्नी है, मुश्किल नहीं है, यू एंजॉय इट. मतलब if you entered with lot of passion and the passion to learn about human body, then you'll enjoy it. If you've entered forcefully, इस पेरेंट्स ने धक्का मार दिया, चल डॉक्टर बना दो इसको यार, इसका करियर सेट हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, then you will get fed up. But it's such a complicated system that you really need your heart and soul to understand the human body.
मतलब बायोलॉजी की पैशन होनी चाहिए पहले,
Passion होना चाहिए भाई कि ट्रीट करना है किसी को, सीखना है, ह्यूमन बॉडी ऊपर वाले ने बनाई है, सच अ कॉम्प्लेक्स सिस्टम, समझ नहीं आता, ह्यूज किताबें पढ़नी पड़ती है, but it all you know it it you start enjoying it and loving it if you are fully into it. मतलब if you are doing it forcefully just for the sake of degree कि मेरे को डॉक्टर की डिग्री मिल जाए, मेरा प्रोफेशनल थोड़ा सा अपलिफ्टमेंट हो जाए, you will be a failure.
मतलब या तो पैशन के लिए करो या, या अरेंज मैरिज के लिए।
या मत करो।
<laughs>
नाइन्टी परसेंट वही हो रहा है आजकल।
है। Okay, back to eyes doctor, <laughs> क्योंकि एक्चुअली ये वाली जो नॉन आई रिलेटेड कॉन्वर्सेशन है मैं इनफाइनाइटली लॉन्ग बना सकता हूँ, पर लोग यहाँ आंखों के बारे में जानने के लिए आए हैं, स्पेशली जो टीनेजर्स हैं,
Let us give them some good insights how to take care of eyes.
Teenagers और यंग प्रोफेशनल्स, क्योंकि देखो ऑनेस्टली मेरी पर्सनल सजेशन ये है कि एक एम रखना चाहिए स्माइल सर्जरी का अगर आपके Chashme हैं, क्योंकि आई जेन्युइनली फील कि लाइफ बदल जाती है। और मैं अभी भी फैशन ओरिएंटेड ग्लासेस पहनता हूँ, you know, to for for the sake of clothes, but चश्मों के बिना जो आपकी लाइफ हो जाती है इट इज़ मोर कन्वीनियंट।
Yeah.
तो मेरा मानना ये है, जस्ट अ पर्सनल ओपिनियन, कि एक टारगेट होना चाहिए लाइफ में to be able to afford the surgery, इसलिए मेहनत करो आज। But let's talk about people who actually can't afford it and people who are young. Maybe a good place to start is just basics कि बचपन में क्या करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स भी ये podcast सुन रहे हैं, तो स्क्रीन uh, टाइम को लेकर कुछ रूल्स होने चाहिए बच्चों के लिए, और जो यंग अडल्ट्स हैं उनके लिए भी कुछ स्क्रीन टाइम गाइडलाइंस दे दीजिए।
सी, सबसे पहले ना प्रॉब्लम ये हो जाती है कि बच्चों का आंखों का चेकअप नहीं होता। So we tell all our patients कि साल में एक बार चेक करा लिया करो, बट कोई नहीं आता। यूजली पेशेंट तभी आएगा जब उसकी आंख में प्रॉब्लम होगी।
पर साल में एक बार चेक क्यों करना है?
एक रूटीन चेकअप हो जाता है। There are so many problem जिनको अर्ली स्टेज पे हम डिटेक्ट कर सकते हैं, टाइमली ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ज़्यादा लंबी चल गई हो प्रॉब्लम तो परमानेंट vision लॉस हो सकता है। सो वी रिकमेंड कि साल में एक बार करा लो, right? But we all understand कोई आएगा नहीं। मतलब टेक आवर एग्जाम्पल, जब तक हमारी बॉडी में कोई प्रॉब्लम नहीं होती usually we are not going to doctors, घर पे रहते हैं ना, अपना करते रहते हैं। सो वी से कि चलो ठीक है, हर साल नहीं आ पा रहे, there are some important milestones, इतने में तो एटलीस्ट चेक करा लो। सो, सबसे पहला माइलस्टोन होता है जब बच्चा नया नया पैदा हुआ होता है। There are so many problems आंखों की, पर्दे की प्रॉब्लम है, रेटिनोब्लास्टोमा, स्क्विंट वगैरह, अगर किसी की आंख में कैटरैक्ट है तो इनिशियल स्टेजेस में उनको ठीक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ठीक नहीं करा तो पूरी लाइफ के लिए vision जो है वो ख़राब हो जाएगी।
बच्चे के बॉडी में भी कैटरैक्ट हो सकता है।
हो सकता है यंग से यंग नवजात शिशु अभी पैदा हुआ और आंख में कैटरैक्ट है। In fact the youngest patient that I operated for cataract was two months old.
Two months.
People have done it even before also, twenty, twenty eight days, thirty days में भी लोगों ने ऑपरेट करा हुआ है। And the earlier you operate we the better it is, because you see क्या होता है जब नया नया बच्चा पैदा हुआ है ना तो उसकी आंखों की डेवलपमेंट हो रही है। अब आप सोचो उसकी आंख के अंदर का लेंस वाइट है, तो आंख में लाइट जा रही है लेकिन पर्दे तक तो पहुंच नहीं पा रही। तो जब आंख ने देख, देखा ही नहीं कभी, आंख में लाइट गई नहीं प्रॉपरली, तो आंख पूरी लाइफ के लिए कमज़ोर रह जाएगी। इस प्रॉब्लम को हम लोग लेजी आई या अम्ब्लायोपिया कहते हैं। So like we were discussing, कुछ माइलस्टोन्स है। पहला माइलस्टोन है बच्चा पैदा हुआ, एक बार तो चेक करा लो।
फिर जब तक बच्चे की एज 18 साल हो जाती है तब तक साल में एक बार चेक कराना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस टाइम पे आई डेवलप हो रही है, चश्मे का नंबर अगर चढ़ रहा होगा तो चढ़ना शुरू हो जाएगा। So you need correct prescription glasses. गलत चश्मा पहनाओगे तो पूरे दिन सिर दर्द, आंखों में दर्द रहेगा और चश्मे का नंबर जल्दी जल्दी पड़ेगा। Then after that we से कि फोर्टी इयर्स के बाद checkups are very important. Forty years के बाद आंखों में कुछ सर्टेन प्रॉब्लम्स हो सकती है, ग्लूकोमा की प्रॉब्लम हो सकती है, अगर डायबिटीज़ है तो आंख के पर्दे में खराबी आ सकती है, कैटरैक्ट की प्रॉब्लम हो सकती है।
ग्लूकोमा क्या होता?
ग्लूकोमा एक कंडीशन होती है जिसमें आंखों के अंदर का जो प्रेशर होता है वो बढ़ जाता है, and glaucoma is called silent thief of sight. तो क्या होता है, ये प्रेशर बढ़ जाता है लेकिन यूजुअली पेशेंट को पता नहीं चलता कि प्रेशर बढ़ा है, क्योंकि इसका कोई सिम्टम नहीं बनता। हल्के बहुत सिम्टम्स बनते हैं कि थोड़ा सा हेडेक हो रहा है, थोड़ा सा आई एक हो रहा है, तो उनको लगता है यार शायद मैं थक गया हूँ, मोबाइल कंप्यूटर पर ज़्यादा काम कर लिया, आई में हल्का सा पेन हो रहा, सिर में हल्का सा पेन हो रहा, but usually it is a symptomless disease.
आई एक
और ये ग्लूकोमा क्या करता है, जब प्रेशर बढ़ता है ना तो हमारी आंख के पीछे जो नस होती है जिसको ऑप्टिक नर्व कहते हैं, ये बढ़ा हुआ प्रेशर उसको डैमेज करना शुरू कर देता है एंड धीरे धीरे vision आपकी डाउन होती जाती है। बट ये इतना स्लो प्रोसेस है कि आपको पता ही नहीं चलता कि आपकी vision डाउन हो रही है। और जब एक सर्टेन स्टेज के बाद आ जाती है तो आपको लगने लगता है मुझे धुंधला दिख रहा है, now you go see a doctor कि मेरे को धुंधला दिख रहा है, चेक करा, पता लगा रहे आपकी आंख में तो ग्लूकोमा या काला मोतिया है, और जो नज़र आपकी कम हो गई उसको नहीं वापस ला सकते, जो बच गई है उसको बचा सकते हैं। दैट इज़ वाई किसी की फैमिली में अगर हिस्ट्री हो ग्लूकोमा या काले मोतिया की तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि चालीस के बाद वो अपनी आंखों का चेकअप कराए।
जेनेटिक डिजीज है ये।
It is we find it most probably ये जेनेटिक्स से लिंक्ड है, तो अगर पेरेंट्स की आंख में ग्लूकोमा है तो there is a very high chance कि बच्चों की आंख में आ जाएगा।
अगर ओवरऑल आपकी लाइफस्टाइल हेल्दी है, मतलब डाइट साफ है, एक्सरसाइज हो रही है, आप स्लीप पर फोकस कर रहे हो, etcetera etcetera, can you safeguard yourself from eye problems to a large degree या आई eye problems अलग?
You can safeguard from some problems, not all problems. देखो आंखों की ना हज़ार तरह की बीमारी है, उसमें कुछ बीमारियां लाइफस्टाइल रिलेटेड है, राइट। जैसे हम ये बात कर रहे थे कि मोबाइल कंप्यूटर से चश्मे का नंबर चढ़ रहा है, ब्लू लाइट फिल्टर के क्या क्या हार्म्स हैं, या कुछ लोग आंखों में काजल लगा लेते हैं, कुछ लोग ऐसे मिलते हैं जो आंखों को कंटिन्यूस धोते रहते हैं, कुछ लोग ऐसे मिलते हैं कि आंख की नज़र कम हो रही है, गाजर हरी सब्जियां खाना शुरू कर देते हैं। तो ये कुछ प्रॉब्लम ना लाइफस्टाइल ओरिएंटेड हो जाती हैं। जैसे डायबिटीज़ लाइफस्टाइल की प्रॉब्लम है, उसका असर आपकी आंखों में भी आएगा, किडनी में भी आएगा, हर जगह आएगा। ऐसी हाइपरटेंशन लाइफस्टाइल ओरिएंटेड प्रॉब्लम है, आंखों में उसका असर आएगा। मोबाइल कंप्यूटर में लंबे समय तक काम कर रहे हो, लाइफस्टाइल ओरिएंटेड प्रॉब्लम है, उससे आंखों में चेंजेस आएंगे, ड्राइनेस हो जाएगा, चश्मे का नंबर हो जाएगा। तो कुछ problems can be avoided by modifying your lifestyle, but not all of them.
मतलब ये जो मोबाइल कंप्यूटर का स्क्रीन टाइम रिलेटेड प्रॉब्लम है, वही रूल है वो twenty twenty twenty, that's the solution.
हाँ, and Specially जो बच्चे हैं उनका तो मोबाइल कंप्यूटर का टाइम आपको थोड़ा रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए। So if I have to tell you ideally it is two to three hours in a day, and दो तीन घंटे का या दो घंटे का सन का एक्सपोजर अगर हो जाए तो you can may be prevent चश्मे का नंबर आने के लिए। अच्छा, आज की डेट में ना अगर चश्मे का नंबर आ गया है तो उसको बढ़ने से भी हम रोक सकते हैं। सो, अगर किसी का नंबर मान लो पाँच पहुंचना था तो उसको हम दो या तीन पे रोक सकते हैं। How? By certain lifestyle modifications, mobile computer कम करो, सनलाइट में जाओ। There is a special kind of a drop जिसका नाम है एट्रोपिन। माइल्ड डाइल्यूशन में पॉइंट जीरो वन में यूज़ करते हैं हम, रात को सोने से पहले डालते हैं, बट स्ट्रिक्टली मतलब डॉक्टर से पूछ के डालना है, ऐसा नहीं कि podcast सुन के डाल देना।
<laughs>
And then there are special kind of glasses जिससे हमारा जो रेटिना होता है पेरिफेरल स्टिमुलेशन वगैरह में कुछ चेंजेस करते हैं और उससे चश्मे का नंबर बढ़ने से रुक जाता है, उसको मायोस्मार्ट करके आता है। So we have the technology कि अब हम जेनेटिक काउंसलिंग भी कर सकते हैं कि बच्चों के आंख में चश्मे का नंबर आएगा कि नहीं आएगा। अगर आ गया है तो उसको बढ़ने से भी रोक सकते हैं और अगर लग गया है तो उसको परमानेंटली हटा भी सकते हैं।
परमानेंटली हटा सकते प्रोसीजर्स के तो
तो लेजर्स एंड आईसीएल,
नेचुरल टेक्निक्स होते हैं। अगर आपका पॉइंट फाइव या पॉइंट सेवन फाइव जितना नंबर, because I
ये ना बड़ा इंपॉर्टेंट है इसको क्लियर करना फॉर द ऑडियंसेस। देखिए क्या होता है कि चश्मे का number like we were discussing क्यों आया, आंख का साइज बड़ा हो गया। अब कोई भी ऐसी चीज़ है कि अगर मान लीजिए आपकी हाइट छः फुट हो गई, can you give me any medicine या एनी इंजेक्शन या कोई एक्सरसाइज योगा से मैं छः को पाँच नहीं कर सकता ना। छः को पाँच करने के लिए पैरों को काटना पड़ेगा। सिमिलरली क्या चल रहा है ये, बट कुछ मिसलीडिंग चीज़ें इंटरनेट पे हमें मिल जाती है। सम पीपल से कि भाई आप ये एक्सरसाइज कर लो, इधर देखो उधर देखो तो चश्मे का नंबर हट जाएगा। कुछ लोग कहते हैं यार सुबह उठ के आंखों में हनी डाल लो, रोज़ वाटर डाल लो, घी डाल लो, शहद डाल लो, इससे चश्मे का नंबर हट जाएगा।
हनी डाल दो,
कुछ मार्केट में ड्रॉप्स भी आ रही हैं जिसमें बड़ा बड़ा लिख देते हैं वो कि एक ड्रॉप बनाई और उसमें लिख, उसमें एक ड्रॉप में, I am not taking names, एक ड्रॉप में इन्होंने बनाया जिसमें इन्होंने शहद डाल दिया, रोज़ वाटर डाल दिया, जिंजर का रस डाल दिया, नींबू डाल दिया, अदरक का रस डाल दिया, एंड उसके ऊपर वो लिख देते हैं इसमें 95% प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो जाएगी, चश्मे का नंबर ठीक हो जाएगा, मोतियाबिंद ठीक हो जाएगा, काला मोतिया ठीक हो जाएगा। ऐसी प्रॉब्लम्स जिनका मेडिसिन में कोई इलाज ही नहीं है, रेटिनोपैथी की प्रॉब्लम्स, ऑप्टिक न्यूराइटिस वगैरह, कहते हैं सब ठीक हो जाएगी।
ये ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में हो रहा है।
इतना एडवर्टाइजमेंट होता है उन ड्रॉप्स वगैरह का कि पीपल ब्लाइंडली फॉलो इट। तो लोगों ने अपनी रूटीन ही बना ली है कि रात को सोने से पहले एक एक ड्रॉप डाल के सो रहे हैं, एंड लॉन्ग टर्म में इन ड्रॉप्स का नुकसान होना शुरू हो जाता है।
कुछ ऐसा स्टडीज में मिला है कि some products could also have steroids in them, and if you keep using those steroids in your eye for long term तो आंखों में कैटरेक्ट या ग्लूकोमा का प्रॉब्लम आ जाता है। सो, ये थोड़ा सा मिसलीडिंग हो रहा है। मतलब वी आर नॉट सेइंग कि Ayurvedic and homeopathy is wrong, भाई it's also science, it has been there in a country for quite some time, thousands of years, and I agree कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं जिनका ट्रीटमेंट आयुर्वेदा एंड होम्योपैथी में ही है, एलोपैथिक या मॉडर्न मेडिसिन में नहीं है। बट ये जो मिसलीडिंग दवाइयाँ आ गई है ना, जो बोलते हैं कि भाई मतलब ये जो इस तरह की प्रॉब्लम है जो ठीक हो ही नहीं सकती, उसको भी आप ठीक कर दोगे विद दीज ड्रॉप्स, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम्स हो रही हैं। मतलब कुछ लोग डालते रहते हैं, फिर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, then they come to a doctor and then they say कि डॉक्टर हम तो वो ड्रॉप डाल रहे थे तब से उसमें लिखा था ठीक हो जाएगा, लेकिन ठीक हुआ नहीं, बीमारी अब बढ़ गई है, तो अब ये come for the solution.
पर इन प्रॉब्लम्स का रूट कॉज है lack of education.
Lack of education and over and misleading marketing and advertisement.
पर मतलब ये एज मेडिसिन एज सप्लीमेंट्स बेचे जा रहे हैं, तो आई वुड अज्यूम कि गवर्नमेंट का एक छापा रहेगा फॉर सेफ products.
नहीं, एज सप्लीमेंट्स आप बेच तो रहे हो, बट उसमें आप ये सब लिख देते हो ना। भाई सपोज किसी की आंख में मोतियाबिंद की प्रॉब्लम है, कैटरेक्ट की प्रॉब्लम है, अब आप उस दवाई में लिख देते हो कि motiyabind ka ilaj बिना ऑपरेशन के हो जाएगा, आप ये दवाई डाल लो। मोतियाबिंद का साइंटिफिक एविडेंस आज तक कोई नहीं है कि बिना ऑपरेशन के वो ठीक हो सकता है, पर आपने उस ड्रॉप में लिख दिया। अब किसी की आंख में प्रॉब्लम हो रही है, उसने कहीं एडवर्टाइजमेंट देखी कि motiyabind ka ilaj बिना ऑपरेशन के हो जाएगा, आप ये ड्रॉप डाल लो, वो ड्रॉप डालनी शुरू कर दी। फिर अर्ली स्टेज में तो ऑपरेशन हो नहीं पाया, कंटिन्यूस ड्रॉप डाले जा रहा है, फिर लेट स्टेज आ गई। जितना स्टेज लेट हो जाएगी उतना डिफिकल्ट हो जाएगा उसको ऑपरेशन करना, उतना डिफिकल्ट हो जाता है बेटर आउटकम्स देना। तो ये एक साइकिल बन जाता है। So basically people need to get aware कि भाई we understand that it's homeopathy and Ayurveda is a science, they have solutions to some problems, but there are some problems जिनका सोल्यूशन नहीं है, and it is better to accept and go towards the modern medicine जहाँ पे इसका सोल्यूशन हो सकता है।
As a doctor सबसे क्रेजी लफड़ा आपने क्या देखा है?
आई फ्लू का एपिडेमिक आया था, सबकी आंखें लाल हो रही थी, आंखों में इन्फेक्शन हो रही थी।
ओके।
तो एक WhatsApp पे वीडियो चल रहा था कि आई फ्लू हो रहा है तो अपनी आंख में चूना डाल लो।
हैं?
और मैं बता रहा हूँ इतने पेशेंट्स मैंने देखे ना, वो चूना डाल डाल के अपनी आंखों को जला के आ रहे थे। एंड then I said कि भाई क्यों आपने ऐसा करा, देन दे सेड कि हमने वो एक वीडियो देखा था। See, this is this is exactly the problem of social media. You are not able to differentiate what is a genuine content and what is a misleading content.
Biologically speaking जब आप आंख में चूना डालते हो
जल जाएगी ना आंख, सेंसिटिव स्ट्रक्चर है ना आंख की काली पुतली आगे
कॉर्निया को क्या होता है?
जल जाएगा कॉर्निया, अब्रेजन हो जाएंगे, एपिथेलियल डिफेक्ट हो जाएगा, पेन होगी, वाटरिंग होगी, लाली होगी, उसमें इन्फेक्शन हो जाएगा तो अल्सर बन जाएंगे।
आय हाय हाय, आंखों पे अल्सर।
कॉन्टैक्ट लेंस से आंखों में अल्सर बन जाते हैं। That is why I tell all my patients कि कॉन्टैक्ट लेंस को अवॉइड करो।
तो बेसिकली आप कह रहे हो कि बायोलॉजिकली स्पीकिंग रिवर्सल पॉसिबल नहीं है,
मतलब यू हैव टू अंडरस्टैंड कि कोई आयुर्वेदिक ड्रॉप, कोई होम्योपैथिक ड्रॉप, कोई योगा, कोई एक्सरसाइज, कोई गोली, कोई जड़ी बूटी आंखों से चश्मे का नंबर नहीं हटा सकती। अगर आंख का चश्मे का नंबर हटाना है तो लेज़र वाला ऑपरेशन कराना पड़ेगा या आंख के अंदर आईसीएल डालना पड़ेगा। ये ही तरीका नंबर हटाने का। सम मे क्लेम कि हमने हटा दिया है, इन ड्रॉप से हटा दिया है, but I am yet to see a patient जिसने इन सब ड्रॉप से चश्मे का नंबर हटवा लिया हो।
और बायोलॉजिकली स्पीकिंग कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है।
It's not possible. See, biologically speaking the eye has elongated, how can a drop shorten the eye? उसको हम भी जब चश्मा हटा रहे हैं तो आई को छोटा थोड़ी कर रहे हैं, आगे का जो स्ट्रक्चर है उसको इस तरह से मोल्ड कर रहे हैं कि फोकसिंग ठीक हो जाए।
हम्म। तो ये जो मिथ है ये आया कहाँ से
ये मिथ आया एडवर्टीजमेंट से।
कि नंबर कम कर दो?
आपको दवाई बेचनी है, आपने एक दवाई बना दी और उस दवाई के ऊपर आपने 95% आंखों की प्रॉब्लम लिख दी। ये दवाई डालो आप, इस दवाई में प्याज का रस है, अदरक का रस है, <laughs> नींबू का रस है, रोज वाटर है, हनी है, इस दवाई से आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, ये ये प्रॉब्लम करके सामने लिख दिया। अब लोग देखते हैं, ऐड देखते हैं, अरे इससे ये प्रॉब्लम ठीक होती है, मार्केट में जाते हैं, डालते रहते हैं। जब प्रॉब्लम ठीक नहीं होती, बढ़ जाती है, तो डॉक्टर के पास आते हैं।
रेटिना का जो टिश्यू है, जो आपके आंखों की फिल्म है, जहाँ इमेजेस फॉर्म होते हैं, that is the only part of the body which shares tissue with the brain. यानी कि जो टिश्यू, हाँ, वो सिर्फ आपकी ब्रेन में और आपकी आंखों में।
न्यूरल टिश्यू जो है, नहीं ऐसा नहीं है, मतलब जो द नर्व है हमारी उसमें शीट्स आ रही हैं न्यूरल टिश्यू की, तो ऐसा नहीं है। बट आई में हम ये कर सकते हैं कि eye is the only structure जिसमें हम ये जो ब्लड वेसल्स है ना बॉडी की, इसको देख सकते हैं। जैसे हमारी पूरी बॉडी में ब्लड वेसल्स हैं, but if I have to look at the blood vessels then I can look at the retina of the eye, तो वहाँ पे ब्लड वेसल्स दिख जाते हैं। एंड ब्लड वेसल्स को जब आप देखते हैं तो उससे आप कई सारी जो बीमारियां हैं उसको अर्ली स्टेज पे डायग्नोस कर सकते हैं, जैसे डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है। एंड आजकल तो इसमें इतना काम हो रहा है with this artificial intelligence coming in that there will be a time in few years कि मॉल में ऐसी मशीनें लग जाएंगी कि आप जाओ, आपकी आंख की फ़ोटो खींचेंगे और आपको बता देंगे ये ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं आपको, इस इस प्रॉब्लम के आप रिस्क पे हो।
मतलब एक आपका जो मायोपिया का नंबर है वो भी डायग्नोज किया जा सकता है
नहीं, मायोपिया का नंबर डायग्नोस करना तो दो मिनट का काम है, एक क्लिक ऑफ अ बटन में पता लग जाता है। But now artificial intelligence is working in such a way कि हम आपकी रेटिना की फोटो खींच के वी कैन ऑलमोस्ट प्रिडिक्ट कि ये ये प्रॉब्लम्स का रिस्क आपको आगे जाके हो जाएगा।
रेटिना की फोटो लेके।
बिकॉज रेटिना में ब्लड वेसल्स को हम देख पाएंगे ना, पूरी बॉडी में सिर्फ रेटिना में देख सकते हैं। तो जो ब्लड वेसल्स की इमेजिंग करते हैं हम, उससे हमें बहुत सारे क्लूज मिल जाते हैं कि बॉडी में प्रॉब्लम क्या हो रही है।
जब आप आई को डाइसेक्ट करते हो तो रेटिना दिखती कैसी है?
रेटिना पतला सा टिश्यू है, बहुत ही पतला सा ट्रांसपेरेंट टिश्यू।
कल, कलर क्या? ट्रांसपेरेंट।
हम्म
Okay,
उसके पीछे जो और स्ट्रक्चर्स है उनका कलर आ जाता है, but retina itself is transparent.
and it's made of nervous tissue, मतलब बेसिक नर्व्स है वहाँ जो आपके ब्रेन से लिंक्ड है।
Nervous tissue. या
ओके, um, क्या आपने कभी स्कल का फ्रैक्चर देखा जिसकी वजह से आई
हाँ, बहुत सारे जो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स के पेशेंट्स होते हैं तो उनकी जब ज़्यादा चोट लग जाती है तो ये सब ऑर्बिट वॉर्बिट फ्रैक्चर हो गया, आईज फट गई, फिर उनको विल हैव टू ठीक करना पड़ता है फिर उसको ऑपरेशन से।
पर अंदर घुस के कैसे ठीक करता है आई बॉल को?
रेटिना के ऑपरेशन भी तो रोज़ ही करते हैं।
मतलब आ, किसी का ये स्कल क्रैक हो चुका है और उस क्रैक्ड बोन की वजह से आई बॉल थोड़ा डैमेज हो सकता है। ये यूएफसी फाइटर्स के साथ होता है, यूएफसी फाइट ऑर्बिटल इंजरीज कहते हैं।
हम्म। नहीं, मतलब वो भी होता है, प्लस रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स में बहुत मिलता है हमें।
तो सर्जिकली स्पीकिंग कट कहाँ मारते हो आप?
नहीं देखो, there is there is a way to do surgery. मतलब जो हम रेटिना की सर्जरीज कर रहे हैं वो बिल्कुल माइक्रो पोर्ट्स बना के कर रहे हैं। सो, तीन पोर्ट्स बनाते हैं छोटे छोटे और उससे इंस्ट्रूमेंट जाते हैं, रेटिना की सर्जरी हो जाती है। सिमिलरली कैटरेक्ट की जो सर्जरी हो रही है माइक्रो पोर्ट से हो रही है। सो नाइन्टी परसेंट सर्जरी तो उन पोर्ट से हो सकती है। कुछ ऐसी सिचुएशन आ जाए कि पोर्ट्स नहीं बना पा रहे हैं, कुछ आंख इस तरह से डैमेज होगी, then maybe we can put cuts. तो यूजली हम ये जो कॉर्निया का लिम्बल एरिया होता है यहाँ पे कट्स मार के वी एंटर द आई।
कॉर्निया का लिम्बल एरिया मतलब
मतलब जो कॉर्निया और वाइट पोर्शन के बीच का एरिया है ना, दैट्स कॉल्ड लिम्बस। तो वहाँ that is the favourite place to enter the eye.
क्या फील होता है जब आप आई के अंदर हो? फंक्शनली एज अ सर्जन आप बस अपना काम कर रहे हो।
कुछ नहीं, it's a very delicate tissue, so you have to keep your hands light and delicately जाना पड़ता है आंख के अंदर।
आप मेरा सवाल समझ गए, like I wasn't able to articulate it, but आप समझ गए कि मैं क्या पूछूं।
हाँ हाँ,
डर लगता?
इनिशियली तो डर लगेगा ही when you are starting, but then when it becomes a routine affair तो you get used to it,
एक गुड सर्जन बनने के लिए आपके हाथों को शांत होना रहता है।
specially in ophthalmology because it's a micro surgery ना। सो यू आर, आपको एक मिलीमीटर की जगह से काम करना पड़ता है। So you need lot of stability in your hands, but that is God gifted. I mean you can't do something about it. मतलब if you have stable hand then you could be a better surgeon.
हर किसी की आंख अंदर से सेम ही दिखती है।
सेम है सबकी आंख,
What is the difference?
सबकी आंख सेम है, तो थोड़ा साइज का डिफरेंस हो सकता है, कलर का डिफरेंस हो सकता है, but the structures are still the same.
कल जो आपका आयरिस का कलर है, एक्चुअली इट्स पर्पसलेस, राइट? मतलब कुछ है नहीं, मतलब अगर किसी के तो जिसके जिनके आंखें ब्लू होती है वर्सेस
नहीं नहीं, इसका कलर का इंपॉर्टेंस है। हाँ, वैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ब्लू हो, ग्रीन हो, ब्राउन हो, वैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन एक प्रॉब्लम होती है जहाँ पे कलर नहीं होता, एल्बिनिज्म करके एक प्रॉब्लम होती है। तो उसमें क्या होता है फिर पेशेंट को ना लाइट बहुत सेंसिटिव लगती है, because this is also blocking, it is controlling the light that is entering your eye. ये जो आयरिस है ना हमारा, ये इसकी ये, ये कैमरे के अपर्चर की तरह है, ये अपना साइज छोटा बड़ा छोटा बड़ा कर सकता है। तो यू वुड रियलाइज कि हमारे आंखों का जो प्यूपल होता है, जो छोटा सा छेद होता है जिससे आंख अंदर जाती है, when you are in bright light तो प्यूपल छोटा होता है, when you are in dark light तो प्यूपल बड़ा हो जाता है। So this is controlling the amount of light that is entering your eye. So that is the role of iris.
क्योंकि अगर क्योंकि अगर कंट्रोल नहीं हुआ तो आपकी रेटिना जल सकती है।
जल सकते हैं, प्लस देन आपको ब्राइट लगेगा ना भाई, you are in the bright sunlight. अगर प्यूपल आपका डायलेटेड है तो ज़्यादा लाइट आंख में जाएगी तो आपको चौंध लगेगी। जैसे आप नींद से उठते हो सुबह सुबह, तो अभी तो रात थी, आंखें बंद थी, प्यूपल डायलेटेड था, अब आप सुबह उठे सडनली लाइट आ रही है तो you tend to do this till the time your body adapts and pupil छोटा करती है, बस सेम सिम्टम।
हम्म हम्म लॉजिक यही है कि आप सन को घूर कर क्यों नहीं देख सकते?
नहीं, सन को तो देखना ही नहीं है घूर के। सी, सन को घूर के देखने से सोलर रेटिनोपैथी करके एक प्रॉब्लम हो जाती है।
लोग ऐसे करते हैं,
सन को देख लो आप, सूरज ग्रहण को देख लो, तो जो रेज निकल रही है ना, यूवी रेज वगैरह, ये आपके पर्दे को जला देती है और परमानेंट डैमेज हो जाता है। तो सन को तो डायरेक्ट कभी देखना ही नहीं है
पर जो सेटिंग सन या राइजिंग सन है वो भी नहीं।
भाई। Don't look at the sun directly. If you look at the sun directly, there will be a damage to your eyes, even if it is setting sun, rising sun or a full blown sun.
मतलब the
Even if you're looking at the setting sun, sun rays तो आ ही रही है ना, although the rays are less, but they're still there. So don't look at the sun directly, मत देखो बस।
पर वो इतना सुंदर दिखता है।
एक आध बारी देख लिया, मतलब एक आध बारी भी नहीं देखना।
<laughs>
<laughs>
एक्चुअली पर यूवी रेज एंटर हो सकता है वहां से।
या या या
So rather look at the sky and clouds.
मतलब okay, look at the skies, मतलब even if the it is cloudy, तब भी यूवी रेज आ रही हैं। So it is not a good habit to maybe look at the sky directly or look at the sun directly or even look at the setting sun directly. It's not a good habit.
Damn. I, the ideal case scenarios, don't look at the sky too much for too long.
No, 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 no. Especially directly looking at the sun should not be done.
मतलब even at 4 p.m., 5 p.m., 6 p.m. जो कहते हैं
देखो तो बहुत नीचे है सन, बहुत डिल लाइट है, थोड़ा बहुत आपने देख लिया तो इतना डैमेज नहीं होगा। ब्राइट सन को देखोगे तो ऑफकोर्स डैमेज ज़्यादा होगा, but don't take that chance ना, मतलब वाई अननेसेसरली।
सन से रिलेटेड डैमेज केसेस आप देखते हो
हम्म, बहुत सारे कितने सारे पेशेंट्स आते हैं, सोलर रेटिनोपैथी हो जाती है, सन को डायरेक्ट देख लिया, सूरज ग्रहण को डायरेक्ट देख लिया, पर्दा जल गया, vision कम हो गई, आंखों के सामने एक डार्क स्पॉट आ गया, then they come to the OPD की ऐसा ऐसा हो गया, but you really can't reverse it,
किस किस एज में? You can't reverse it because your retina is damage.
is damaged.
किस एज में होता है ये?
किसी भी एज में सन में देख लो, किसी को भी हो सकता है।
इट्स नॉट लाइक, पर एज के साथ आपकी रेटिना ज़्यादा वीक नहीं होती?
अनलाइकली, मतलब इतना वो नहीं है कि मतलब एज एज किसकी एज ज़्यादा है उसको ज़्यादा डैमेज है, इसकी कम है उसका कम डैमेज है, मतलब usually both of them will have damage if you look at the sun.
पर जब आप सन को देख रहे होते हो आपकी आंखों में दर्द फील होता है एंड उस दर्द की वजह से यूजली यू टर्न अवे।
हाँ देखो, सनलाइट वैसे ही बहुत ब्राइट है, right? So your body will have these kind of action that your body will start squinting, eyes कम हो जाएंगे, मतलब it will try whatever it can do to avoid that bright light coming to your eyes. Body भी तो अपना करेगी ना रिएक्ट उस पर।
मतलब वो उस उस रिएक्शन के पीछे भी बॉडी की इंटेलिजेंस होती है कि यार मत देख अगर दर्द।
हाँ, it's not good, it's not good. ज़्यादा लोगों को शौक होता है सोलर एक्लिप्स देखने का, सोलर एक्लिप्स वगैरह देखने का बहुत शौक होता है लोगों को, तो वो देखते रहते हैं एक्लिप्स हो रहा है, उतने उनका रेटिना जल जाता है।
So even if you have to look at the sun or maybe you want to look at a solar eclipse, look it through a filter. So there are proper filter goggles होते हैं, filter वाले, UV protection वाले होते हैं.
Hmm.
There are special films that you can take if you want to have a look at that, but it is better avoided.
What do you feel about dark glasses generally speaking?
Dark glasses, देखो क्या हो रहा है कि अगर तो you are wearing it only for style, तो देखो डार्क ग्लासेस भी ना अलग-अलग टाइप्स के आते हैं। एक तो है जिसमें बस एक शीशा है जिसको डार्क करा हुआ है, so when you wear that करीब 90% लाइट आपकी ब्लॉक हो जाती है and you feel comfortable in bright light. फिर एक कैटेगरी आती है डार्क ग्लासेस की जिसमें यूवी प्रोटेक्शन लगी होती है, UV filter. That is beneficial because sun से यूवी लाइट निकल रही है एंड यू वांट कि वो यूवी लाइट आंख में ना जाए।
Logic यही है जिसकी बात हमने अभी करी।
हाँ, right.
Okay,
And plus dark, जब आप ब्राइट लाइट में निकलते हो तो आंखों के अराउंड पिगमेंटेशन हो सकती है, डार्क सर्कल्स वगैरह बन सकते हैं। So that is another benefit dark goggle जब आप पहनते हो, so you can avoid that pigmentation वगैरह, थोड़ा डार्क नहीं होती स्किन, बिकॉज ये जो आंखों की स्किन होती है ना, it's a very thin skin, it tends to get dark very fast.
plus I think Indian genetics के अकॉर्डिंग हमारी स्किन ज़्यादा डार्क हो जाती है।
और हम लोग वैसे टेंशन में रहते हैं, हम गोरे नहीं है, गोरे नहीं है।
<laughs> मेरे एक फ्रेंड मिले थे, उनके कज़न एक आई स्पेसिफिक प्लास्टिक सर्जन है।
<laughs> हम्म,
ये आई स्पेसिफिक प्लास्टिक सर्जरी एक नई फील्ड बन चुकी है। और उन्होंने मुझसे कहा कि जब उन्होंने पढ़ाई करी थी तो ही थॉट कि he will have to settle down in LA, Los Angeles, क्योंकि वहाँ मतलब लोग
कॉस्मेटिक सर्जरी लोग ज़्यादा कराते हैं, बट ऐसा कुछ है नहीं। सी, जैसे we were talking about specialities in eye, so like I told you, मेरी स्पेशलिटी चश्मा हटाना एंड कैटरैक्ट के ऑपरेशन करना। ऐसी एक ग्लूकोमा की स्पेशलिटी है, एक रेटिना की स्पेशलिटी है, एक बच्चों की स्पेशलिटी जहाँ पे स्क्विंट के ट्रीटमेंट होते हैं, एक कॉर्निया की स्पेशलिटी है। ऐसे ही आंखों की एक प्लास्टिक सर्जरी की भी स्पेशलिटी है। उस स्पेशलिटी को हम लोग कहते हैं ऑक्यूलोप्लास्टी। तो जो ऑक्यूप्लास्टिक सर्जन्स होते हैं वो आई की कॉस्मेटिक अपीयरेंस को ठीक करते हैं।
मतलब शेप चेंज करते हैं।
हाँ, so basically they are dealing with operations of lids. मान लो किसी की लिड नीचे हो, ऊपर हो, या आंख के अराउंड कुछ और स्ट्रक्चरल इशू हो, तो ये वहाँ पे ऑपरेशन होता है। So then now it is a totally different speciality all together. तो उसमें स्पेशलिटी करके then you can do these lid surgeries या ये सब बोटॉक्स वगैरह जो होते हैं, they are a forte of this all this plastic surgeons of the eye, oculoplastic surgeons.
Bombay Delhi में आजकल बहुत सारे लोग प्लास्टिक सर्जरी कर रहे हैं।
बहुत पॉपुलर हो रहे हैं, बहुत पॉपुलर हो रहे हैं, especially when, when the introduction of these Botox and all, when you can get rid of the fine lines and all, this is becoming very popular now.
अ, ये जो आई प्लास्टिक सर्जरीज होती हैं या आई के आसपास जो कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स होते हैं, सेफ होते हैं आईज के लिए?
Very safe. See, ultimately we have to understand that all these surgeries are micro surgeries, all done under a microscope, but they're all very safe procedures. मतलब जो भी कुछ हो रहा है, it has been properly backed up by research and, and all the the academic part of it, and they all tested and, and been there for a while, and now they are being done.
अभी कॉन्टैक्ट लेंसेज के बारे में बात करेंगे। uh, मैं डरता था ऑनेस्टली, मैंने कभी लाइफ में पहनी नहीं है क्योंकि बस ऑकवर्ड लगता था मुझे। मेरी आंखें सेंसिटिव हैं। आई थिंक कुछ कुछ लोग होते हैं जिनकी आंखों में सेंसिटिविटी ज़्यादा होती है। I am one of those people. मेरी आंखें मेरे दिल की तरह हैं।
I'll, I'll put some light on that.
तो <laughs> Sure,
देखो, कॉन्टैक्ट लेंस जो है ना, बहुत ख़राब चीज़ है।
ये एक आई डॉक्टर कह रहे हैं।
यस,
गो ऑन।
क्यों ख़राब है? Let us understand scientifically.
Sure.
See, contact lens को आप आंखों के ऊपर चिपका लेते हो। कहाँ पे चिपकाते हो? ये जो आंखों का काला पार्ट है, जिसको कॉर्निया, काली पुतली आंखों का शीशा कहते हैं, उसमें हम डिस्कशन हो रही है, वहाँ पे आप चिपका लेते हो। अब ये जो कॉर्निया है, ये ऑक्सीजन कैसे ले रहा है? कॉर्निया में हमारे ब्लड वेसल्स नहीं है, तो हमारी पूरी बॉडी में ब्लड वेसल्स हैं, बट कॉर्निया में नहीं है। तो पूरी बॉडी का ऑक्सीजन सप्लाई तो हमारा ब्लड कर देता है, पर कॉर्निया में ब्लड वेसल्स नहीं है। तो कॉर्निया जो अपना ऑक्सीजन है, ये हवा से ले रहा है।
मैं कॉर्निया भी सांस लेती है।
सांस लिविंग टिश्यू है, सांस ले रहा है, अपने आप को हील कर रहा है, अपने आप को चेंज कर रहा है। It's a living tissue. और ये जो सांस ले रहा है, ये हवा से सांस ले रहा है, डायरेक्ट ऑक्सीजन ले रहा है। अब आपने आंख के ऊपर एक कॉन्टैक्ट लेंस चिपका दिया। अब आप जितना मर्जी बोल लो कि ऑक्सीजन परमिएबल है, ऑक्सीजन परमिएबल है, कुछ लेवल ऑफ ऑक्सीजन तो आपने रोक दिया ना। सो आंखों के कॉर्निया में हाइपोक्सिया होना शुरू हो जाता है, ऑक्सीजन कम होना शुरू हो जाता है। जब ये ऑक्सीजन कम होता है तो दो तीन प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो सकती है। आंख में सूजन बन सकती है, जो आपकी आंखों का डिफेंस मैकेनिज्म है वो कम हो सकता है। तो मान लीजिए आपके कॉन्टैक्ट लेंस में इन्फेक्शन थी, आपने ठीक से साफ नहीं करा, उसको अपनी आंख में लगा लिया, तो बहुत जल्दी आंख में इन्फेक्शन हो जाती है और अल्सर्स बन जाते हैं, राइट। तो अब आपने जब ऑक्सीजन को डिप्लीट कर दिया एक नेचुरल स्ट्रक्चर से, तो ये सब प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाएंगी। स्टार्टिंग में तो क्या होगा, आपने कॉन्टैक्ट लेंस हटाया तो ये प्रॉब्लम रिवर्स हो गई, अगले दिन आपने फिर पहना, फिर प्रॉब्लम शुरू होनी होगी। और लॉन्ग टर्म में जब ये होता जाएगा तब आपको सिम्टम्स आने शुरू हो जाएंगे। फिर आपकी आंख में इरिटेशन हो रही है, खुजली हो रही है, लाली हो रही है, चुभन हो रही है। और कुछ लोग तो ऐसे ऐसे काम कर लेते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस पहन के सो जाते हैं। अब आप सोचो कॉन्टैक्ट लेंस आपने लगाया है, उससे पहली ऑक्सीजन कम हो गई, फिर आप सो गए आंख बंद करके, उससे और ऑक्सीजन कम हो गई, तो आंखों में बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। So I as a doctor tell everybody कि कॉन्टैक्ट लेंस से दूर रहो। हाँ, बहुत ज़रूरी है पहनना, चलो एक आध बार हफ्ते में एक बार पहन लिया, किसी फंक्शन में जाना है, किसी पार्टी में जाना है, चलो ठीक है, एक्सेप्टेबल, आपने पहना, उसको भी आप अच्छे से क्लीन करके पहनो and preferably use a daily disposable contact lens. पहना और रात को फेंक दिया,
क्यों क्यों daily disposable?
Because daily disposable में हाइजीन बेटर रहेगा ना।
खोला आपने और लगा लिया। मंथली डिस्पोजेबल वाले जो हैं उनको तो आपने प्रॉपरली क्लीन करना है और रख दिया अंदर, फिर अगले दिन उठाया, फिर उसको क्लीन करा और फिर लगाया। Maybe you could not maintain the hygiene properly, contact lens में इन्फेक्शन रह गई, वो इन्फेक्शन आपके आंख में चली गई और आंख में ड्रेडेड कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं। मतलब we see patients who wear contact lens regularly, आंख में अल्सर हो गया और नज़र पूरी लाइफ के लिए ख़राब हो जाती है।
ये देखा आपने?
देखिए, रोज़ देखते हैं हम, every day we see, and so many patients who come to us for these LASIK and, and silk Contoura procedures, they have their initial complaint कि डॉक्टर साहब कॉन्टैक्ट लेंस पहनते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस से कंफर्ट ही नहीं आ रहा, रोज आंख लाल हो रही है, चुभन हो रही है, जलन हो रही है, पानी हो रहा है, so you want to get rid of this problem. So contact lens worst. छोटे बच्चों को 18 साल या 19 साल की उम्र तक चश्मा पहनना चाहिए and then opt for these advance surgeries, but don't have your dependency on contact lenses.
Also एक फैशन पर्सपेक्टिव से अगर आपने सही वाले चश्मे पहने, you can look good with specs.
Oh, absolutely. I think it's in.
Like एक जो मैंने कहा कि मेरे ऑपरेशन के बाद एक अलग फील हुई थी। The thing is there was advantages even to wearing specs.
Hmm.
मतलब ये थोड़ा ब्रो ब्रो लॉजिक है, बट आई फेल कि एक मिस्टीरियस ऑरा फॉर्म हो जाती है आपकी when you wearing the right glasses and it helps your outfit. तो there are advantages to that as well.
देखो, some people say कि चश्मा पहनने से बंदा ज़्यादा इंटेलिजेंट लगता है।
हाँ, इट्स ट्रू, लोग मेरा ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे तब, I feel.
ठीक है। Sometimes we tell people that even if you wear a zero number glasses, it is an, an added protection to your eyes. Eyes exposed है ना, कुछ उड़ता हुआ आ गया, कुछ चोट लग गई आंख में, तो एक थोड़ा सा बैरियर है फॉर प्रोटेक्शन।
या
बट ये जो ये चल गया ना आजकल ब्लू लाइट फिल्टर ग्लासेस, ये बेकार चीज़ है।
it's not good.
It's not good,
ये समझाओ पहले, लॉजिक ये समझाओ कि ब्लू लाइट होती क्या है, और क्योंकि ब्लू लाइट फिल्टर्स का एक बहुत बड़ा ट्रेंड है दुनिया भर में आजकल, and this actually the first time hearing someone saying no, so I am curious to know कि वाई। तो ब्लू लाइट का टॉपिक इतना ज़्यादा फैल चुका है कि आजकल लोग अपने रूम में रेड लाइट इंस्टॉल करने लगे as a form of helping sleep etcetera etcetera.
it will not help in any way. Let us understand कि ब्लू लाइट का ह्यूमन बॉडी पे क्या रोल
ब्लू लाइट होती क्या है?
है। ब्लू लाइट होती है मोबाइल कंप्यूटर्स या जो सन है, ट्यूब लाइट्स वगैरह हैं, इससे लाइट निकल रही है, इसमें एक स्पेशल फ्रीक्वेंसी है जिसको हम ब्लू लाइट कहते हैं। ब्लू कलर की लाइट है basically, to understand in very layman terms. अब इस ब्लू लाइट का हमारे ह्यूमन बॉडी में क्या रोल है, क्यों हम इससे बचना चाह रहे हैं, why do we need all these filters? देखो, ब्लू लाइट का ह्यूमन बॉडी में एक रोल है कि ये स्लीप वेक साइकिल को कंट्रोल करता है, जिसको हम सर्केडियन रिदम कहते हैं।
तो क्या होता है, जब सूरज उगता है सुबह तो आसमान में या एनवायरनमेंट में सन आ गया, सन में ब्लू लाइट है, ब्लू लाइट बढ़ गई। जब ये ब्लू लाइट बढ़ी और हमारी आंखों में ब्लू लाइट गई तो हमारी बॉडी में एक हार्मोन होता है मेलेटोनिन, वो कम हो जाता है। जब ये कम हो जाता है तो बॉडी में एनर्जी आ जाती है, यू फील एक्टिव कि दिन हो गया, सुबह हो गया, काम पे लग जाओ। और जब सन सेट हो जाता है तो एनवायरनमेंट में ब्लू लाइट कम हो गई, आपकी बॉडी में मेलेटोनिन बढ़ता है and you start preparing to call off the day, नींद आनी शुरू हो जाती है, अब आपको रेस्ट करना है। अब क्या हो रहा है कि जब रात के टाइम सन सेट हो गया तो ब्लू लाइट कम हो गई, आपकी बॉडी में मेलेटोनिन बढ़ना चाहिए, पर आप बैठे हुए अपने मोबाइल कंप्यूटर पे और मोबाइल कंप्यूटर से भी ब्लू लाइट निकल रही है। सो आपकी बॉडी को एक फॉल्स सिग्नल जाता है कि ब्लू लाइट तो अभी मेरी आंखों में आ रही है, so it is day time.
तो मेलेटोनिन लेवल्स कंफ्यूज हो जाते हैं।
हाँ, सो मेलेटोनिन को जो बढ़ना था because of the setting sun, वो बढ़ा ही नहीं। क्यों नहीं बढ़ा? क्योंकि मोबाइल फोन से ब्लू लाइट निकल रही है और आपकी बॉडी को ये सिग्नल जा रहा है कि अरे ब्लू लाइट तो अभी भी आ रही है, it is still day time. So क्या होता है, लोगों को रात को सोने में प्रॉब्लम हो जाती है, तो कंटिन्यूसली टॉसल टॉबल करते रहते हैं, लेट सोते हैं, लेट उठते हैं, ठीक है। तो इसका जो सोल्यूशन बनाया वो ब्लू लाइट फिल्टर ग्लास बना दिया कि भैया आप मोबाइल कंप्यूटर यूज कर रहे हो, ये चश्मा पहन लेना, इससे ब्लू लाइट आपकी ब्लॉक हो जाएगी। This was the, the idea behind launching blue light glasses. But इसमें क्या हो रहा है कि चलो रात के टाइम पे तो you need that filter, but morning के टाइम पे तो नहीं चाहिए ना आपको। सो मॉर्निंग के टाइम पे जब आप फिल्टर पहन रहे हो वो, तो आपने ब्लू लाइट सारी ही ब्लॉक कर दी। So you are interfering with your rhythm of the body.
पर रात के time does it work? Does it actually block out blue light?
जैसे मोबाइल फोन कंप्यूटर में आपको ब्लू लाइट को रोकना है, that is the purpose. Blue light को अगर आपने रोकना है तो blue light filter software, we have all our mobile phone, computer, laptops have that software inbuilt. Just switch on the blue light filter software and you are able to filter out blue light. तो उसके लिए आपको एडिशनल फिल्टर क्यों लगाना है, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि ब्लू लाइट फिल्टर को पहनने से आपकी आंखों में स्ट्रेन कम बनेगा। सो यूजली यूल सी कि आप क्यों पहनते हो, वो कहते हैं कि डॉक्टर साहब वो लंबे समय तक मोबाइल कंप्यूटर पे काम करना होता है तो हमें ऐसा लगता है कि इसको पहन के स्ट्रेन कम होगा। No scientific evidence. आंखों में स्ट्रेन क्यों पड़ रहा है? It is not because of blue light, it is because what we discussed earlier कि आपकी मसल्स यूज हो रही हैं, वो मसल्स टाइम से थक जाती हैं तो स्ट्रेन बनता है, या आंखों का ब्लिंक रेट कम है तो ड्राइनेस आ रही है। तो ब्लू लाइट फिल्टर का ना आपको स्ट्रेन से बचा रहा है, अच्छा ना आपको ब्लू लाइट फिल्टर करके कोई एडिशनल एडवांटेज मिल रहा है। कुछ लोगों को लगता है कि जो कंप्यूटर मोबाइल से ब्लू लाइट निकल रही है ये आंखों को डैमेज कर देगी, तो उसके लिए ब्लू लाइट फिल्टर पहन लेते हैं। तो इससे कई गुना ज़्यादा ब्लू लाइट तो सन से निकल रही है। सो मोबाइल फ़ोन कंप्यूटर की अगर आपने थोड़ी सी ब्लू लाइट रोक भी ली, उससे you have no added advantage. So blue light filter एक तो आपको कोई उसमें आई स्ट्रेन में हेल्प नहीं कर रहा। ब्लू लाइट फिल्टर से आप ब्लू लाइट का डैमेज नहीं बचा पा रहे। अपनी सर्केडियन रिदम आपने और स्पॉइल कर दी और उसको आपने बचाना ही है तो आप blue light filter software on कर लो।
सोल्यूशन यही है एक्चुअली।
So blue light filter glasses scientifically have no role. Rather we say it works in a negative way, क्योंकि अब आप सुबह उठ रहे हो, you need that blue light to feel active. आपने वो चश्मा पहन लिया, ब्लू लाइट को फिल्टर कर दिया, तो आपने बॉडी के hormones and activity and activeness को कुछ हद तक रिस्ट्रिक्ट कर दिया ना। So let your eyes be natural, and if you feel कि मोबाइल कंप्यूटर की ब्लू लाइट से you are having those issues सोने में, then switch on the blue light filter filter on that. Why do you need that filter on, on your eyes?
मुझे ये बायोलॉजी क्लास से याद है, रॉड्स एंड कोन्स।
Hmm, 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 hmm.
रॉड्स का रोल होता है नाइट vision के लिए।
या कौन का रोल होता है कलर्स के लिए।
तो पहले रॉड्स एंड कोन समझा दो कि एग्जैक्टली हो, होते क्या है और फिर ये बीटा कैरोटीन से लिंक कैसे होता है।
बेसिकली रॉड्स एंड कोन्स जो है ना, हमारे आंखों के फोटो रिसेप्टर्स हैं। तो जो हमारी आंखों में लाइट जा रही है वो इन रॉड्स एंड कोन्स की हेल्प से पिक्चर बनती है। तो रॉड्स जो हैं वो बेसिकली इंटेंसिटी ऑफ लाइट के लिए हैं। जैसे आप, अ, बर्ड्स होती हैं, जो चिड़िया जो होती है, उनकी आंखों में रॉड्स बहुत ज़्यादा होती हैं। तो आप देखेंगे हल्का सा सूरज उगता है एंड दे गेट अप और चीची चीची करना शुरू कर देते हैं।
हम्म।
और जो कोन्स होते हैं they are basically for colour. तो ये विटामिन ए की कमी होती है ना, दिस हैज़ दिस इफेक्ट। ये सब रेटिना में होते हैं, रेटिना की अलग अलग लेयर्स हैं, उसमें एक layer rods and cone photo receptors की होती है। तो इस एरिया को ये विटामिन ए की डेफिशिएंसी कैन डैमेज इट, और उससे नाइट blindness की प्रॉब्लम आ जाती है कि रात के टाइम पे vision कम होगी, मॉर्निंग के टाइम आपको दिख रहा है।
और यही इतना ही लॉजिक है कि अगर विटामिन ए की कमी है बॉडी में फिर वहाँ डैमेज हो सकता है।
हम्म।
तो एक सर्टेन लेवल तक का विटामिन ए होना चाहिए आपकी बॉडी में।
अच्छा, ज़्यादा भी नहीं लेना, टॉक्सिसिटी भी हो जाती है इससे।
आंखों में प्रॉब्लम्स हो सकते हैं।
मतलब ओवरऑल बॉडी में विटामिन ए की टॉक्सिसिटी हो गई ना, तो overdose is also not good, under is also not good. There is a limit how much you should take. But vitamin A का मतलब ये नहीं है कि that it is a universal medicine to treat all your eye problems. जैसे वो दवाई निकल गई, एक दवाई निकाल दी सब इससे ठीक हो जाओगे, गलत है। गाजर खाओगे सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, गलत है।
कुछ साइंटिफिकली प्रूवन सप्लीमेंट्स हैं जिनकी वजह से आंखों को बेनिफिट्स मिलते हैं।
थोड़े बहुत, बट इतना कोई साइंटिफिकली प्रूवन है नहीं।
It's mainly about good diet.
Basically ना क्या होता है, आंखों की हेल्थ के लिए ना आपको बहुत ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है। Some people have this habit कि वो सुबह उठ के आंखों पे पानी के छपके मारते रहते हैं, दो चार घंटे में पानी से आंखों को धोते रहते हैं। That is a very bad habit. क्या होता है, हमारी आंखों में टीयर्स हैं, उस टीयर्स में एक ऑयल की भी लेयर है। अब आप क्या कर रहे हो, बार बार जब आंखों को धो रहे हो तो आप उन टीयर्स को वॉश आउट कर देते हो, तो आंखों में ड्राइनेस की प्रॉब्लम आ जाती है। So you don't need all this washing and all. ये लोग कहते हैं हम आंखों को साफ रखना चाहते हैं कि आंखों में कोई प्रॉब्लम ना हो। जो हमारे आंखों में आंसू हैं उसमें अपने आप ही ये सब जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह हैं, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज ऑलरेडी उसमें है। So you don't need any additional things to take care of it.
और कोई ऐसे गलत फहमियाँ लाइफस्टाइल फैक्टर्स जिनकी वजह से लोगों की आई हेल्थ खराब या बेहतर होती है?
एक प्रैक्टिस हमारे INDIA में बहुत चलती है आंखों में काजल लगाने की, स्पेशली बच्चों की आंखों में काजल लगाने की। तो सबसे पहला तो क्वेश्चन ये है कि बच्चों की आंख में काजल लगाना क्यों है, मतलब what is the purpose of putting that kajal. अगर आप उसको लगा रहे हो ये सोच के कि नज़र नहीं लगेगी या ईवल आई से बचेगा, तो आंख में क्यों लगाने की जरूरत है? तो टीका आप कहीं पे भी लगा दो। अगर आप इसको ये सोच के लगा रहे हो कि बच्चे की आंखों में कोई फ़ायदा होगा इस काजल से या सूरमा से, तो ये बिल्कुल गलत बात है, इससे और नुकसान हो जाएगा। रादर हम लोग ये देखते हैं, पहले बहुत होता था, अब कम हो गया इंसिडेंस, कि ये जो काजल की पेंसिल्स होती थी अलग अलग लोग शेयर करते थे, बच्चों में शेयर होती थी, तो बच्चों की आंखों में ना ट्रेकोमा करके एक प्रॉब्लम है, वो हो जाती थी।
ट्रेकोमा क्या होता?
हाँ, ट्रेकोमा एक क्लेमाइडियल इन्फेक्शन होती है एक तरह की, वो बहुत कॉमनली मिलती थी हमें। अब तो चलो इंसिडेंस बहुत कम हो गया। तो काजल को बच्चों की आंखों में लगाने का पर्पस तो सिर्फ एक ही समझ आता है, कॉस्मेटिक, कि बच्चे अच्छे दिखेंगे, थोड़ी सी आंखें बड़ी बड़ी लगती हैं। तो इनिशियली मत लगाओ ना, जो इनिशियल चार पाँच साल है बच्चों के, जब आंखें सेंसिटिव हैं, why do you want to put such chemicals on to the eye. इन काजल वगैरह में कभी कभी लेड होता है, लेड से अपनी आंखें खराब हो जाती हैं, बॉडी में चला गया उसकी टॉक्सिटी हो जाती है। सो बेटर अवॉइड इट। काजल सूरमा बच्चों की आंख में लगाने का कोई फायदा नहीं है, अवॉइड इट।
बच्चे वैसे भी क्यूट ही दिखते हैं। I don't नो कि
और क्या, क्यों जबरदस्ती आपने हर आंखों में लगा के उनकी आंखों को लाल इरिटेशन, इन्फेक्शन हो गई, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
काफ़ी सारे INDIA स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स आपने ब्रिंग अप करे हैं। और
हम्म, एक मैं और बताता हूँ प्रॉब्लम बहुत कॉमनली मिलती है। लोगों की आदत होती है आंख में ना रोज़ वाटर डाल लेते हैं, शहद डाल लेते हैं, कुछ लोग शहद, हनी, ये बहुत बहुत कॉमन है ये, मतलब you it might come to you as a surprise but it is a very common practice in India.
शहद,
Rose water, गुलाब जल डालने की प्रैक्टिस तो बहुत ही कॉमन है। देखो क्या इश्यू हो रहा है कि ये जो रोज वाटर आप मार्केट से खरीद लेते हो ना, दिस इज नॉट स्टेराइल. ये वाटर है, ये वाटर इन्होंने बना दिया, चलो थोड़ा बहुत, बट आंखों में डालने के लिए यू नीड स्टेराइल.
स्टेराइल मतलब
शायद ऐसे उसमें कोई इन्फेक्शन ना हो, या जब मैन्युफैक्चर हुआ तो उसमें यूवी से या किसी और मेथड से उसको स्टेराइल करके उसके अंदर के माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया वगैरह को किल करा गया, कीटाणु हटा दिया बेसिकली।
कीटाणु मिटा रहे हैं। हम्म।
तो ये जो दवाइयाँ होती हैं ना, दे आर स्टेराइल, इसमें बैक्टीरिया वगैरह नहीं होते। बट ये जो आप मार्केट से रोज़ वाटर खरीद लेते हो, स्टेराइल थोड़ी है, उसको आप अपनी आंखों में डाल देते हो, तो फ़ायदा तो कुछ होता नहीं, उससे इन्फेक्शन और हो जाती हैं। तो रोज़ वाटर, हनी, घी वी का कोई रोल नहीं है। You don't need any additional supplements for your eye, just let your eyes be natural और ठीक रहेंगे पूरी लाइफ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सब करते रहोगे ना जुगड़मबाजी और ख़राब हो जाएगी।
<laughs> और लोग करते हैं।
करते हैं, आंखें बंद करके करते हैं,
<laughs> इसलिए ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट की ज़रूरत है हमारे देश में।
तो इतने कम है।
आई एम होपिंग कि ऐसे ही कॉन्वर्सेशंस के थ्रू लोग मेडिकली एडुकेटेड हो जाए। आई थिंक काफ़ी ज़्यादा मेडिकल एडुकेशन दिया आज के एपिसोड में।
ये ऑलमोस्ट podcast का एंड है। मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगी कि आपका खुद का एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड है जिसके बारे में बात करी नहीं है आज हमने, आ, तो बता दीजिए क्योंकि audience is hooked till this point.
So, so Guinness World Record we made for LASIK, वो जो चश्मा हटाने की स्पेशलिटी है मेरी। So we did 250 LASIK procedures in a day. एक दिन में 250 लोगों का ऑपरेशन करा।
हर घंटे में दस से ज़्यादा।
So humanly one person can not do it, it's not possible ना, एक बंदा 250 ऑपरेशन कैसे कर सकता है, एक ह्यूमन लिमिट भी तो है। So we were a team of 6 doctors और हमने मिल के in 24 hours we operated 250 patients and that was the Guinness record we made. तो इससे पहले जो रिकॉर्ड था that was in Korea, so their figure was 242, so that is how Guinness people gave us 250 का फिगर। तो क्या है बेसिकली सर्जरी की ड्यूरेशन इज वेरी लेस, 5 से 10 मिनट का ऑपरेशन है, so it's doable. So it's not a very big thing कि 250 हो गए, मतलब सुनने में लग रहा है 250 ऑपरेशन कर दिए, but actually it is not an operation, it's a procedure जहाँ पे आपको लाइट ही तो डालनी है फॉर 10 सेकेंड्स एंड 10 मिनट में पूरा ऑपरेशन हो जाता है।
पर आपके एनर्जी लेवल्स अफेक्ट होते हैं हर सर्जरी के साथ?
ऑब्वियसली, बट चलो it is a micro surgery and your body is not moving too much because you are sitting and just micro movements of the hands only, but then there is a limit of how much you can focus. That is why team of 6 doctors कि मतलब patient safety is not to be compromised. Record बने ना बने that's a different thing altogether, मतलब but the patient and the doctor have to be attentive and see to it that the quality is not compromised. मतलब पेशेंट की सर्जरी में नहीं कमी आ सकती। डॉक्टर रिकॉर्ड बन गया अच्छी बात है, नहीं बना चलो we made an attempt, that's also big thing.
हाँ, आ, मुझे ये वाली पूरी डॉक्टर्स की सीरीज हमारी बहुत अच्छी लग रही है। लिवर डॉग को आप जानते हो, वो आए थे शो पर रिसेंटली, और उनके साथ हमने ऑर्गन डोनेशन और ट्रांसप्लांटेशन के बारे में बहुत बात करी कि एक्चुअली INDIA में बहुत कंफ्यूजन है ऑर्गन डोनेशन और ट्रांसप्लांटेशन को लेकर।
हाँ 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 हाँ
एंड लिवर के अलावा आईज भी, I think cornea specifically एक बहुत organ donation specific body part है।
या या
तो दो सवाल है। पहला सवाल हेल्दी लोगों के पर्सपेक्टिव से कि I don't mind donating my body parts at the end of my life, I think it's service. तो हमारे लिए क्या एडवाइस है, एंड जनरली जिनके आँखों के प्रॉब्लम्स है उनके लिए क्या एडवाइस है specific to organ transplantation and donation?
या see the beauty of eye donation is that ये डोनेशन जो है ये आपको मरने के बाद करना होता है। So when you are alive then you can't donate your eyes. जैसे बाकी ऑर्गन्स वगैरह जो हैं, आपने किडनी विडनी का सपोज बात करा, so that has to be taken out from a live person and transplanted into a live person. Eye का जो डोनेशन है, जब बंदा मर जाता है तो अपनी आँखों को डोनेट करता है। तो अगर आप मर गए हो और आपकी इस बॉडी को जलाना है या दफनाना है तो अपनी आँखों का दान कर दो ताकि किसी के काम आ जाए। इससे बड़ा पुण्य का काम तो और हो नहीं सकता।
फिर भी हमारी कंट्री में इसको लेके इतना ज़्यादा सुपरस्टिशन है कि people generally don't do this.
Superstition क्यों?
सुपरस्टिशन ऐसा है कि लोगों को लगता है आंखें दान करने से आत्मा को नहीं शांति मिलेगी। कुछ लोगों को लगता है कि भाई अगले जन्म में अंधा पैदा हो जाएंगे या हम ऊपर भगवान के पास जाएंगे तो हमें एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, भाई आधी बॉडी के साथ आ गए। ये सब बातें सुपरस्टिशंस हैं। मतलब अगर आप अपनी आंखों का दान कर दो जिससे कोई दूसरा बंदा दोबारा देख सकता है, तो आई थिंक उससे बड़ी चीज़ और कोई नहीं हो सकती। और हमारी कंट्री में लाखों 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 लोग हैं जो दोबारा देख सकते हैं अगर उनको डोनेट करी हुई आंख मिल जाए,
भग, भगवान खुश हो जाएंगे इस चीज़ को लेकर। आए हाँ, भगवान को भी अच्छा लगेगा कि आप पुण्य कर रहे हो।
है ना। And the biggest part is कि आप ये सोचो कि आपके मरने के बाद आपकी बॉडी का एक पीस दूसरी के बॉडी में जिंदा है। सो आप तो अमर हो गए ना एक तरह से, और उसी कॉर्निया को वो आगे भी डोनेट कर सकता है, वही पेशेंट एक और इंसान की आंख में लग सकता है।
मतलब कॉर्निया जिंदा रहती है बहुत टाइम के लिए।
कॉर्निया जिंदा, आपने अगर अटैच कर दिया तो वो जिंदा रहेगी। तो इसमें ना दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि अगर किसी को डोनेट करना है तो डेथ के तीन से चार घंटे में डोनेशन हो जानी चाहिए, उसके बाद कॉर्निया डेड हो जाता है। और ये जो ट्रांसप्लांट होना है ये तीन चार दिन में दूसरे की आंख में लग जाना चाहिए। So it's a very fast process, right. दूसरा क्या इश्यू हो रहा है कि देखो अब लोग डोनेट कम कर रहे हैं और डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो although we avoid talking about this, हम लोग कोशिश करते हैं कि इस बारे में बात ही ना करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ना चाहते हुए भी black marketing and organ trafficking शुरू हो गया है। भाई अगर ह्यूमन बींग्स की ऑर्गन ट्रैफिकिंग हो सकती है तो ऑर्गन्स की तो हो ही सकती है ना। और फिर इसको ब्लैक मार्केट में बेचा जाता है, बोली लगाई जाती है। Although that is the sad part of the organ transplant and eye donation, but I think it's a boon for the patient. मतलब कोई अंधा इंसान दोबारा देख पाया, दूसरे की आंख मिल गई, तो उससे बड़ी चीज़ और कुछ हो ही नहीं सकती। और डोनेट करना बड़ा आसान है। या तो आपने अपनी लाइफ में प्लेज कर लिया कि भाई मेरे, आपने फॉर्म भर लिया कि मेरे मरने के बाद आंखों को डोनेट कर देना, या अगर आपने कुछ भी नहीं करा है तब also you can give a call to the eye bank, और जब आपकी डेथ होगी तो आपके जो फैमिली वगैरह है वो उनको बुला के डोनेशन करवा सकते हैं। But I think we every one of us must donate our eyes.
मुझे अंधेपन के बारे में बात करना है एक्चुअली। अंधापन भी अलग अलग टाइप्स का होता है ना?
हाँ, तो ये मैं क्लियर कर देता हूँ। देखिए, eye donation में हम लोग आंख का सिर्फ आगे वाला हिस्सा, जिसको कॉर्निया काली पुतली सब बात कर रहे हैं इतने टाइम से, सिर्फ उस पार्ट को हम ट्रांसप्लांट करते हैं, पूरी आंख नहीं होती ट्रांसप्लांट। तो इसका मतलब अगर आपका अंधापन कॉर्निया या काली पुतली से हो रहा है वो हम ठीक कर देंगे, बट अगर आंखों में अंधापन किसी और प्रॉब्लम की वजह से है वो नहीं डोनेशन से ठीक हो सकता।
कित, कितने टाइप के प्रॉब्लम होते हैं
भाई आंखों में अंधापन तो किसी भी लेवल पे हो सकता है। आपका लेंस खराब हो गया तो अंधापन आ गया, पर्दा खराब हो गया तो अंधापन आ गया, नस खराब हो गई तो अंधापन आ गया। लेकिन जो अंधापन आपके कॉर्निया की वजह से आ रहा है, कॉर्निया सफ़ेद हो गया, आप देख नहीं पा रहे, उसको हम eye donation से ठीक कर सकते हैं।
जो बूढ़ों में होता है यूजुअली?
नहीं, किसी में भी हो सकता है। चोट लग गई आंख में, एसिड गिर गया, केमिकल गिर गया, सीमेंट गिर गया, कॉर्निया बर्न हो गया, वाइट हो गया, अल्सर हो गया था, कॉर्निया खराब हो गया तो उसमें हो सकता है। एंड यूजुअली लोग ये पूछते हैं डॉक्टर साहब पूरी आंख को निकाल के नहीं लगा सकते तो दूसरी आंख कि भाई कुछ भी प्रॉब्लम हो ठीक हो जाए। वेल, अभी तक पॉसिबल नहीं था, और अभी कुछ टाइम पहले फर्स्ट टाइम एक ऐसा केस हुआ है जहाँ पे पूरी आंख को ट्रांसप्लांट करा गया and the results are positive. So maybe in future we'll have the capacity कि पूरी आंख को निकाल के दूसरी आंख पूरी की पूरी साबुत साबुत लगा दी।
आई एम अज्यूमिंग ये जो आई बॉल ट्रांसप्लांट के बारे में आप बात कर रहे हो, वहाँ the optic nerve is still of the receiver, right?
नहीं, when you take out the ball as a total, so you will cut the optic nerve and take it out ना, because you see this is the ball, एक से ऑप्टिक नर्व निकल रही है जो ब्रेन तक जा रही है।
Okay,
So now when you have to detach the ball, you have to cut the optic nerve also. So it comes out with the optic nerve and then that is attached to the recipient.
फिर उनकी वो ब्रेन की नर्व
जो नर्व है उससे ये वाली नर्व को अटैच कर देते हैं।
कैसे?
ये अभी एक ही बार ही हुआ है, मतलब ऐसा हो नहीं रहा था अभी तक। अभी दो चार महीने पहले एक जगह पे ऐसा हुआ है and the results look positive. अभी तक तो हम सिर्फ कॉर्निया जो होता था, आगे का शीशा, सिर्फ उसको ट्रांसप्लांट करते थे।
मतलब शायद 10 या 20 साल में a lot of blindness cases will,
We would have can be cured. और अब एक बायोनिक आई भी करके आ रही है। So it is an artificial eye जो हम आंख पे लगा सकते हैं, और वो आर्टिफिशियल आई को आपने रेटिना से अटैच कर दिया या कुछ इस तरह का सिस्टम बनाया that you can see again.
और अगर बायोनिक आई आ गई,
आ गई है, it is in the early stages अभी, और जैसे जैसे टाइम के साथ ही एडवांस हो जाएगी we will have one more alternative for blind patients.
और शायद एक और पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि टोनी स्टार्क की तरह आयरन मैन vision हो जाएगी आप, कि आप किसी को देखो उनकी पूरी प्रोफाइल दिख जाएगी आपको, <laughs> केमिकल स्ट्रक्चर दिख रहा है, मतलब augmented reality, AR inside eyes.
और क्या, एक्सरे के बाद आगे दिख रहा है उसी का पूरा। <laughs> AI, AI.
I am
So now cataract surgery also AI based, artificial intelligence को यूज करके करते हैं हम।
जैसे इलॉन मस्क का एक न्यूरा लिंक टेक्नोलॉजी अभी वो निकल के आई कि computer brain interface.
हाँ, they are mapping the brains, या थॉट्स को मैप कर सकते हो आप, you can transfer the thoughts from one person to other. हाँ, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। It looks very fascinating, but actually commercially कब अवेलेबल होगी, that is the bigger question.
How do you feel कि 20-30 साल बाद 2050s में आपको ऐसे टाइप के सर्जरी शायद करने होंगे?
Of course करने को मिलेगी, and it'll be it'll be it'll be nice and exciting.
exciting.
And and इसमें ना see what is happening is कि like we were discussing कि human body is so complicated and we still don't know so much about the human body. It's a big mystery. जैसे यूनिवर्स के बारे में सब कुछ नहीं जानते, ह्यूमन बॉडी के बारे में सब कुछ नहीं जानते। तो as our uh, insights and and the education around the human body is increasing, तो we are able to have new procedures and benefit our patients. तो वो धीरे धीरे करके मतलब हो रही है, एडवांसमेंट्स हो रही है मेडिकल फील्ड में, वो तो चलती रहेंगे, this part of evolution.
एक और blindness रिलेटेड सवाल है, कि जो आपने कहा कि अगर आई बॉल ट्रांसप्लांट्स कॉमन हो गए, दुनिया भर के डॉक्टर्स ने सीख लिया आई बॉल ट्रांसप्लांट्स, तो all cases of blindness can be cured?
Hmm.
या
Well, it, in all probability, yes.
क्योंकि blindness आंखों का ही प्रॉब्लम होता है।
एक्चुअली पूरे आई बॉल ट्रांसप्लांट के बारे में बहुत ज़्यादा पता नहीं है ना अभी, क्योंकि अभी एक ही तो केस हुआ है। तो जैसे जैसे नंबर ऑफ केसेस बढ़ेंगे और ज़्यादा रिसर्च होगी, पेपर सामने आएंगे, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं वो सामने आएंगे, so we'll have more information and insights to work around it. तो फिर हम इसको और रिफाइन करेंगे प्रोसीजर को।
जब मैंने मेरी खुद की वो eye surgery करी थी, जेन्युइनली लाइफ बदल गई उसके बाद। And that's when I realize the importance of eyes, which is what has brought me to today's podcast.
Hmm.
All I say is thank you doctor for what you doing for society also. Um, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है और बहुत कम लोग इस ऑर्गन को समझते हैं। आई थिंक कि आज हमारे कॉन्वर्सेशन के थ्रू लोग समझे हैं आंखों को।
I hope so.
तो any signing off notes doctor Rahil Chaudhary?
Signing off notes. Those of you who are planning to become doctors, I think it is the best profession to be in. Because doctor एक ऐसा profession है that, uh, it's very fulfilling. तो you see, जब कोई अंधा इंसान का आप ऑपरेशन करते हो and that patient is able to see again, तो पेशेंट तो खुश होता ही है, बट उससे ज़्यादा खुशी डॉक्टर को मिलती है because he feels that he has made difference in somebody's life. So I think it is a very noble profession and, uh, a very cool profession to be in.
<laughs>
मतलब it, it comes with lot of respect and a lot of academics also. So you have to be serious when you want to become a doctor. But I think it's, it's a beautiful profession to be in.
Okay doctor Chaudhary, thank you, मजा आ गया आपके साथ, बहुत कुछ सीखा and I am sure this will impact society.
Yeah.
दोस्तों, भर भर के रील्स और शॉर्ट्स बनाओ, बस ये कहना चाहता हूँ। Thank you guys.
Done. Wonderful to be here.
तो दोस्तों ये था आज का podcast, बहुत मजा आया, बहुत कुछ सीखा। As is the case with all my medical conversations, doctors मेरे फेवरेट गेस्ट हैं अब इस फेज में, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोगों को भी ऐसे कॉन्वर्सेशंस बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लगते हैं। प्लीज़ इस एपिसोड को लेकर फीडबैक दीजिए और मुझे ये बताइए कि और कौन से सब्जेक्ट्स कवर होने चाहिए हमारे मेडिकल सीरीज़ में। Lots to learn on TRS, support करते जाइए और हमारे सारे मेडिकल एपिसोड्स को कंज्यूम कीजिए दोस्तों। Lots of love to you guys, will see you very very soon.